Hi everyone and welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, I am your JEE coach और Gauss's law के लेक्चर नंबर फाइव में मेन मुद्दे की बात करेंगे। Gauss's law तो समझ चुके हैं, उसकी कुछ मिसकंसेप्शंस भी समझ चुके हैं, लेकिन उसको अप्लाई कैसे करना है अलग अलग सिचुएशंस में। यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि एग्जांपल इनफाइनाइट प्लेन का ले रखा है। तो इस डायग्राम को देखना और समझने की कोशिश करना कि what is it really. It is basically an infinite plane. तो इन डायरेक्शंस में इन्फिनिटी तक एक्सटेंड कर रहा है ये, ठीक है, और इन्फिनिटी तक एक्सटेंड कर रहा है, प्लेनर फिगर है, इस वजह से इनफाइनाइट प्लेन है और इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा आपको दी होती है, ठीक है। तो इससे जो निकलती हुई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं, in fact electric field lines इससे जो भी निकलती है वो यूनिफॉर्म होती है, सेम डायरेक्शन में होती है, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों में होती है। और कैसे उसको हम निकाल सकते हैं Gauss's law की मदद से, what is that funda, what is that process, application Gauss's law की, not just in this case, बहुत सारे केसेस में सीखने वाले। Welcome to the most amazing Unacademy JEE YouTube channel. इस चैनल पे अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं है, वो बेल आइकन नहीं दबाया है तो गुनाह कर रहे हैं। अगर आप अपने चैनल पर रेगुलर है तो मेक श्योर आप रेगुलरली कहीं ना कहीं एक जगह तो हैशटैग jee लाइव डेली से शेयर कर रहे हैं। बच्चों ये अपने लिए कर रहे हैं, अपन अपने देश के लिए कर रहे हैं, अपने पूरे you know generations के लिए कर रहे हैं, जहाँ पे बहुत सारे बच्चे अगर इस तरह के इस लेवल के कंटेंट को एब्सोल्युटली फ्री में एक्सेस करके अपने देश में योगदान देंगे फ्यूचर में। जैसे बहुत सारे बच्चे JEE यानी इंजीनियरिंग के थ्रू और बहुत सारे बच्चे नीट के एग्जाम को क्लियर करके जब डॉक्टर्स बनेंगे, तो इस तरह की मुश्किल परिस्थितियों में जब हमें ज़्यादा डॉक्टर याद आते हैं वो दोबारा रिपीट ना हो, तो उसके लिए एक शेयर तो बनता है दोस्त। हैशटैग jee लाइव डेली से शेयर करना, यहाँ पे शेयर बटन है। At the rate Jayant Nagda Instagram पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, टेलीग्राम पे, हर जगह आप मुझे टैग भी कर सकते हैं। आपको साथ साथ सारे के सारे lecture live daily dot M E slash J इस लिंक पे मिल जाएंगे। इस लिंक को विदाउट स्पेसेस टाइप करें, सारे के सारे LECTURES NOTES एक जगह पे आपको मिल जाते हैं, तो वो आपके लिए बेस्ट है। साथ साथ आपको Unacademy JEE का एक टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना चाहिए, जहाँ पे हम सारे के सारे notes, सारे के सारे लेक्चर, शेड्यूल सब कुछ देते हैं। इनफैक्ट बहुत सारी हमारी स्पेशल क्लासेस होती है जो कि अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे होती है, उनकी भी इंफॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पे Unacademy JEE चैनल पे दिखती है। और साथ साथ Unacademy Unacademy dot com slash Jayant Nagda पे अगर आप फॉलोड अप नहीं है तो वही बहुत सारी जो आपकी फ्री क्लासेस हैं जिनको हम स्पेशल क्लासेस कहते हैं वो भी आपकी मिस हो रही होंगी। तो make sure you are followed up on Unacademy dot com slash Jayant Nagda. At the rate Jayant Nagda मेरा आईडी है, सब जगह पे आप फॉलो कर लेंगे तो आपको इस तरह का कुछ क्वालिटी कंटेंट मिलेगा जिसमें ढेर सारी प्रैक्टिस, ढेर सारा इंटरेक्शन आपको मिलता है। और वो अनअकैडमी का प्लेटफॉर्म है, Unacademy डॉट कॉम या अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे आपको डे वन से बच्चों इस तरह की ट्रेनिंग मिलती है जिस तरह से एग्जाम में आपको परफॉर्म करना है, टाइमर के साथ ढेर सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, पोल बाउंड प्रैक्टिस आपको इस तरह से अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे की जाती है कि आपको फाइनली फाइनली इस तरह का रिजल्ट मिले। तो अपने पहले ही बैच से जो बच्चे 99.9 परसेंटाइल लाए हैं, 99 के अलावा बहुत सारे बच्चे सब्जेक्ट स्पेसिफिक 100 परसेंटाइल लाए हैं और अपने कुछ बच्चे तो ओवरऑल 100 परसेंटाइल भी लाए हैं। तो वो भी आप ही की तरह Unacademy JEE चैनल पे पहले पढ़ते थे यूट्यूब पे, फिर धीरे धीरे वो सब्सक्रिप्शन पे मूव ऑन किए और एक डेप्थ में बच्चों इंडिया के सारे के सारे बेस्ट एजुकेटर्स जहाँ पे है, इमेजिन करिए वो क्या ही डेप्थ होगी। मतलब इमेजिन करिए कि अगर आपको यूट्यूब पे इतना मजा आ रहा है तो अपने इवॉल्व बैच, इमर्ज बैचेस में और उनके साथ अनलिमिटेड क्वालिटी कंटेंट का एक्सेस, कोटा के उन बैचेस में क्या चल रहा है, न्यूक्लियस, वाइब्रेंट, बंसल, ये सारे अपन नाम सुनते हैं, लेकिन कभी जाके देखो कोटा के बैचेस में किस तरह से पढ़ाई होती है। और डीसी पांडे सर है ना, N Awasthi sir, M S Chauhan sir, जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी घरों में रखते हैं वो वहां पे लाइव पढ़ाते हैं। ऑब्वियसली अगर आप इन लोगों की छत्र छाया में रहेंगे तो उस केस में आप बेस्ट बन जाएंगे। आप अगर बेस्ट होना चाहते हैं तो you learn from the best and that is how we have generated all these results also. आपके प्यार, आपके विश्वास की वजह से अनअकैडमी के पहले ही साल में इतने सारे रिजल्ट्स हैं। लास्ट ईयर भी इनफैक्ट हमारा पूरा एक बैच कंप्लीट नहीं हुआ था, लेकिन टॉप 100 में रिजल्ट्स थे। तो if you are aware about this that is good, if not अब रिजल्ट बोलेगा। इस तरह का हमने सेशन भी किया है इस यूट्यूब चैनल पे, उसे देख सकते हैं और अपना सब्सक्रिप्शन आप देख सकते हैं कैसे सारे के सारे एजुकेटर्स, सारी लाइव क्लासेस, उनकी recording, unlimited material to solve, unlimited practice through quizzes, सब कुछ आपको मिलता है रुपीज सेवेंटी पर डे बच्चा, rupees seventy per day, twenty one hundred per month. एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो आपके फ्यूचर को चमकदार बना देगी। अगर आप ये इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने फ्यूचर में, डू डेफिनेटली डू इट। अगर आप लोग JEE नीट की तैयारी बिल्कुल चालू नहीं किया तो दो साल डेढ़ साल आपको लेना ही चाहिए। अगर आप सिर्फ ड्रॉप ले रहे हैं, स्कूल नहीं है, तो एक साल का भी ले सकते हैं। और अगर आपने इलेवंथ में थोड़ा बहुत पढ़ाई किया तो उस केस में भी आप एक साल का ले सकते हैं। JEE ओरिएंटेड पढ़ाई कर ली है तो एक साल इनफ होता है, लेकिन अगर बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करना है तो दो साल का प्लान आपके लिए बेस्ट होगा। विद द कोड जयंत और जयंत लाइव आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है इस कोड से जब भी आप प्लेटफॉर्म पे आते हैं, चाहे वो फ्री क्लासेस के माध्यम से आते हैं, चाहे डिस्क्रिप्शन में Unacademy Combat का लिंक है, अगले संडे फिर से मचने वाला है, बहुत सारे प्राइजेस टू बी वॉन है, उसके लिए भी रजिस्टर कर लीजिए। इस कोड से जब भी आप अनलॉक करते हैं, you are basically connected with me, और जब भी हम प्लेटफॉर्म पे कोई you know अलग ही चीज़ करते हैं उसमें आप भी हिस्सेदार होते हैं। तो बच्चों yes, I can see your lovely comments in heart. I hope everybody is able to hear me and see me. Thank you so much for those likes and thumbs up. बच्चों यहाँ पे हम लोग एक Gauss's law की बेसिक एप्लीकेशन ऑलरेडी समझ चुके हैं कि कैसे एक पॉइंट चार्ज क्यू का एक पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड हम डिटरमाइन कर सकते हैं। लेकिन इस लेक्चर में हम बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस देखेंगे, बट पहली जो बेसिक एप्लीकेशन है उसको तो हमको लेके ही चलना पड़ेगा। एप्लीकेशन नंबर वन, Application number one to calculate electric field due to a point charge. Q point charge है जिससे एक particular distance, let's say R distance पे पी पॉइंट पे हमको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। वैसे तो बड़ा आसान है, हमें पता भी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड की ये वैल्यू होती है K Q by R square. K Q और आर, आर इन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, R is the distance between this point and this point. लेकिन उस केस में बच्चों हमने आ, ये जो डेरिवेशन किया है ये बेसिकली कहाँ से किया, आपको याद होगा कि ये कूलम्ब्स लॉ से हमने बेसिकली निकाला है, क्योंकि हमने जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन देखी थी वो थी force divided by test charge, ठीक है, और force K Q Q naught by test charge होता था, लेकिन क्यू नॉट से उसको डिवाइड कर देते थे, तो उस केस में आर स्क्वायर डिनोमिनेटर में आता था। तो इस तरह से हमने ऑब्वियसली ये चीज कूलम्ब्स लॉ में है ना, this comes from application of Coulomb's law, Coulomb's law से निकाला हुआ है। बट कैसे Gauss's law को अप्लाई करना है to calculate the electric field of a point charge at a distance R from it, कैसे करेंगे? तो बच्चों इन केसेस में आपको एक क्लोज्ड सरफेस लेना बहुत जरूरी है। उस क्लोज्ड सरफेस को ही हम गॉसियन सरफेस कहते हैं। और देखना किस तरह से, किस तरकीब से, बहुत सारे केसेस देखेंगे सब में यही फंडा लगेगा, कितनी तरकीब से आपको वो किसी भी पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो पी पॉइंट से ही गुजरती हुई, पी पॉइंट से ही गुजरती हुई एक गॉसियन सरफेस लेनी है, एक क्लोज्ड सरफेस लेनी है बच्चों। एक थ्री डायमेंशन में क्लोज सरफेस क्या होगी, स्फेरिकल होगी या क्या होगी? This is a closed three dimensional spherical surface बच्चा, है ना, थ्री डायमेंशन में स्फेरिकल होगी। हाँ, बोर्ड पे स्क्रीन पे आपको क्या दिख रहा है, टू डायमेंशन में एक सर्कल दिख रहा है, but imagine this to be a three dimensional spherical surface and from now on such a closed surface will be known as, है ना, आगे के एग्जांपल्स में हम इन क्लोज सरफेसेस को बच्चों एक पर्टिकुलर नाम से बुलाएंगे, उसको हम बोलेंगे गॉसियन सरफेस। समझ रहे हो, लिख रहे हो, गॉसियन सरफेस बुलाएंगे इस चीज को अब से हम, क्योंकि अगर हम Gauss's law अप्लाई करके ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड का जो जो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्सप्रेशन है डिराइव करने वाले हैं, तो वो गॉसियन सरफेस लेके या क्लोज्ड सरफेस लेके, बेसिकली गॉसियन सरफेस का मतलब है क्लोज्ड थ्री डायमेंशन में ऐसी क्लोज सरफेस लेके चलेंगे। और इस पर्टिकुलर सरफेस पे अगर मैं एक छोटा एलिमेंट ले अगर मैं यहां पे एक डी ए एलिमेंट ले उसका एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्या दोनों बच्चों सेम डायरेक्शन में होगा। तो let's apply Gauss's law.
We know that by Gauss's law, ठीक है, कई बार इसको अपन बोलते बोलते gauss law बोल देते हैं, gauss law, gauss law ना, और gauss law gauss law करते करते वो घोंसला भी हो जाता है कुछ कुछ प्रांतों में। तो, तो मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको थोड़ा सा सही से प्रोनाउंस भी करें, Gauss's law है ना, गॉस तो उस बंदे का नाम है ना, कार्ल गॉस, उसकी जीवनी आप एनसीईआरटी में लिखी हुई पढ़ सकते हैं, लेकिन गॉसेज मतलब गॉस जी का लॉ, श्रीमान गॉस का लॉ है ये, ठीक है। तो Gauss's law क्या कहता है आपको? Gauss's law ये कहता है कि अगर हम टोटल फ्लक्स निकाल रहे हैं इस तरह की एक क्लोज्ड सरफेस पे, जब फ्लक्स कैसे निकालते हैं, integration of E dot D A करके निकालते हैं। अच्छा, क्या उसे हम क्लोज सरफेस पे कर रहे हैं बच्चों? तो यहाँ पे एक गोला लगाना पड़ेगा, तो ये गोला एक रिंग ही आपको डिटरमाइन कर रहा है कि ये क्लोज सरफेस पे हो रहा है, and this is equal to the enclosed charge divided by epsilon naught. अच्छा, इस केस में अच्छी बात यह है कि एनक्लोजर में एक ही चार्ज है, एनक्लोजर में परफेक्ट एकदम मतलब सेंटर पे यहां से आर डिस्टेंस पे एक, एक ही चार्ज है, क्यू चार्ज की बात हो रही, तो right hand side of this equation is very simple. Right hand side of this equation is actually very simple, Q divided by epsilon naught हो जाएगा। लेकिन लेफ्ट हैंड साइड का थोड़ा सा अपने को समझ बनानी पड़ेगी। तो देखना किस तरह से अगर मैं integration of E dot D A को ओपन कर देता हूं तो A D A cos theta आता है। बट क्या हम देख पा रहे हैं बच्चों, इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो किसी भी सिचुएशन में जीरो डिग्री होगा, है ना। हमने तो ये एक पी पॉइंट लिया, ये वैसे तो कोई भी रैंडम पॉइंट है, लेकिन कहीं और पे भी अगर आप electric field vector and area vector of this spherical surface लेंगे तो क्या ये बोल पाएंगे पूरी शिद्दत से, पूरे कॉन्फिडेंस से कि यस वो दोनों, वो दोनों पैरेलल होंगे, वो दोनों सेम डायरेक्शन में होंगे, वो दोनों बेसिकली एक दूसरे से जीरो डिग्री एंगल बना रहे हैं। ऐसा अपन क्यों बोल सकते हैं? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड भी एक रेडियल वेक्टर है, रेडियल डायरेक्शन है, है ना। ये रेडियस के अलोंग ही एरिया वेक्टर भी और इलेक्ट्रिक फील्ड भी, याद है आर कैप के अलोंग होता था, because we know that electric field is actually in what direction, we know the magnitude also, but हम उसके लिए डिराइव कर रहे हैं, और एटलीस्ट हमें पता है कि डायरेक्शन उसकी, आ, इस डायरेक्शन में रेडियली आउटवर्ड है। तो उस केस में मैं यहाँ पे E D A cos of zero degree लिख सकता हूँ, ठीक है। मुझे इस चीज को इंटीग्रेट करना है। अच्छा, इस इंटीग्रेशन में क्या हम एक चीज बच्चों कर सकते हैं कि इस ई को हम बाहर ले लें, क्या हम इस ई को इस बिना पे, इस सहूलियत से बाहर ले सकते हैं कि हर एक पॉइंट पे जब भी मैं इस पूरी स्फेरिकल सरफेस पे घूम जाऊं, जब भी मैं पूरी गॉसियन सरफेस पे अगर घूम जाऊं, और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सभी पॉइंट्स पे सेम आती है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अलग-अलग आ सकती है, रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन होगी, but I am talking about the magnitude. तो एज लॉन्ग एज मैं सेम डिस्टेंस पे हूं फ्रॉम द सेंटर, अभी ये आर की अहमियत हो गई, अगर ये स्फेरिकल सरफेस है तो ये सारे के सारे डिस्टेंस स्मॉल आर ही रहेंगे बच्चों। और डेफिनेटली उस केस में because of the spherical symmetry, I can state E will be a constant value, है ना। I don't know the value of E, मतलब मुझे तो पता ही नहीं है, मैं तो ये अज्यूम करके चल रहा हूँ यार ये चीज़ अपने को पता ही नहीं है। वैसे तो अपन ने कल ये चीज़ को, आ, यूज करके Gauss's law डिराइव किया था, लेक्चर नंबर 4 का अंत अगर किसी ने नहीं देखा, लेक्चर नंबर 3 में भी हमने डिराइव किया था बच्चों के कैसे हमने कूलम्ब्स लॉ को अज्यूम करके Gauss's law प्रूव किया हुआ है। तो this is kind of the other derivation जिसमें अगर हम Gauss's law को अज्यूम करके चलें तो क्या हम कूलम्ब्स लॉ का रिजल्ट ये प्रूव कर सकते हैं। We are kind of trying to prove this particular statement but not using Coulomb's law but by using Gauss's law, है ना, Gauss's law <laughs> Gauss law नहीं, ओके। तो इक्वल टू कांस्टेंट के केस में आप यहाँ पे रीजनिंग दे सकते हैं जिससे कि आपको कुछ एक दो नंबर एक्स्ट्रा मिल सकते हैं एग्जाम में। वो रीजनिंग क्या हो सकती है, that due to spherical symmetry, due to a spherical symmetry that exists at each of these points, electric field का वैल्यू सेम होगा, मतलब बड़ा भी लिख सकते हैं बट अपने शॉर्ट में लिखा है। तो इस तरह से अगर आपको एक फ्रेमवर्क मिल गया है बच्चों, फ्रेमवर्क मिल गया है, इसको बस आपको सिर्फ इंटीग्रेट करना है। और इंटीग्रेट भी किस पे करना है, इंटीग्रेट भी आपको क्लोज्ड स्फेरिकल सरफेस पे करना है। And this integration is going to be on the closed spherical surface. तो क्या हम नेक्स्ट पेज पे मूव करें? ठीक है, क्या यहाँ तक आपने लिख लिया है बच्चों? लाइव लेक्चर में ही notes बनाने हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि लाइव लेक्चर के बाद 3 घंटे और जिंदगी में निकाल के रात को नाइट आउट मार के, नाइट आउट पता है तुम्हें? नाइट आउट पता है आप लोग को? जब आप मतलब किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज में जाएँगे तो ये बड़ा आम हो जाएगा कि रात को भी आप जग के पढ़ाई कर रहे हैं। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि नालायक पने किए हैं आपने पहले। एनीवे, इस तरह से अगर आपने कुछ चीज़ें लिख ली है तो let's move on to a situation where E dot D A का इंटीग्रेशन में ई डी ए और ई भी बाहर आ गया है और ये अपने को बस अब इंटीग्रेट करना है। This is equal to Q enclose by epsilon naught. तो my friend, from 0 to what value should we integrate this D A? अगर आपको याद हो हमने डी ए यहाँ पे लिया है, यहाँ पे, यहाँ पे सब जगह अगर हम पूरे एक 3 डायमेंशनल स्फेरिकल सरफेस में इंटीग्रेट कर दें, क्लोज्ड सरफेस पे पूरे पे इंटीग्रेट कर दें, तो क्या total surface area 4 pi R square होगा, because this distance is R. बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। तो ये अगर आर है तो उस केस में आप अपने इलेक्ट्रिक फील्ड के एक्सप्रेशन को यहां से बस लिख दो, डिराइव कर दो, है ना। इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं और ये आपके पास E is equal to 1 by four pi epsilon naught साथ में ले लो इसके, Q यहाँ रख दो, आर स्क्वायर हो गया, या फिर आप इसको definitely K Q by R square भी लिख सकते हैं। So we have in fact just derived the result that we usually get from Coulomb's law.
बट टुडे वी आर, है ना, इसको कूलम्ब्स लॉ क्यों बोल रहे हैं, फिर से मैं यहाँ पे एक बार बता दूं कि देखो फोर्स अपन कूलम्ब्स लॉ से निकालते हैं और फिर इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन में वही फोर्स की कूलम्ब्स लॉ यूज कर रहे हैं, इस वजह से अपन ने इसको कूलम्ब्स लॉ से निकाला हुआ रिजल्ट बोला है। बट अल्टीमेटली अगर हमने ई को शुरू से एक वेरिएबल ही मान के, है ना, ई की वैल्यू पता ही नहीं है, ई ई ई और सिमेट्री वगैरह का यूज करके देखो किस तरह से बड़े ही मस्के से ये एक्सप्रेशन आ जाता है। That means Gauss's law is another method to derive these kind of results. बच्चों आपको याद है कितनी सिचुएशंस में हमने एक्चुअली Gauss's law के बिना भी इलेक्ट्रिक फील्ड डिराइव कर लिया। एक बार मुझे यहाँ पे रिकॉल करवाना कि we have derived electric field. याद करो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक का लेक्चर नंबर फोर में इंट्रोड्यूस हुआ था, फिर फाइव और सिक्स में हमने उसके कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से दो लेक्चर में लंबे लंबे कुछ डेरिवेशन भी किए थे, जिसमें यहाँ कुछ सिट्टी पिट्टी आप लोगों की भी थोड़ी गुम हुई थी, लेकिन उससे उभरने के बाद तुम लोग एकदम ऐसे रॉक सॉलिड हो गए और डेफिनेटली जब पोटेंशियल की बारी आई तो तुमने उसको एज इट इज उखाड़ दिया, राइट। ऐसा आप लोगों ने कुछ किया, आपका एक्सपीरियंस रहा, वो एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं आप लोग। यस, या होलोस्फीयर का लिखा है हमने, भूमि बोल रहे हैं, फिर आ, आ, <laughs> रिंग का लिखा था हमने, बिल्कुल, है ना। तो एक लाइन का भी याद है आपको, इनफाइनाइट लाइन का भी हमने निकाला था, electric field due to a line of charge, line of charge semi infinite भी ली थी, याद है, इनफाइनाइट भी ली थी, लैम्डा में उसका रिजल्ट आया था। और उसी तरह से ऑब्वियसली रिंग का और स्फीयर का और ये सारे भी हमने किए हुए हैं। तो बच्चों इनमें से अब देखना हम कुछ चीजों में फिर से दोबारा ये फंडा लगाएंगे, है ना, ये फंडा अभी हम लाइन ऑफ चार्ज पे लगाने वाले हैं। लेकिन एक मिथ मैं पहले से क्लियर कर दूं यहाँ पे Gauss's law को चला के, एक मिथ जनरली बोली जाती है कि Gauss's law is valid only in symmetrical cases, ठीक है। जैसे कि हमने अगर एक चार्ज की बात करी, उसको अगर हमने एसिमेट्रिकल सरफेस के अंदर रखा है तो कई बच्चे सोचते हैं कि शायद इस केस में हम Gauss's law लगा के इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं डिराइव कर सकते हैं, जो कि टोटली गलत है, टोटली मिथ है। तो लेट्स बर्स्ट दैट मिथ. बच्चों मिथ क्या है कि हमेशा Gauss's law सिमेट्रिकल सिचुएशन पे ही वैलिड होता है। तो मेरा ये मानना है, मेरा इनफैक्ट ये कहना है कि बच्चों Gauss's law तो लॉ होता है, लॉ समझ रहे हो, लॉ मतलब आपको मानना ही पड़ेगा। आज तक ऐसा कोई सिनेरियो नहीं रहा है जहां पे Newton's law of gravitation work नहीं किया है, ऐसा कोई सिनेरियो नहीं रहा है, चाहे आप कितना भी दूर गैलेक्सी में कहीं पे भी चले जाएं, जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड के कूलम्ब्स लॉ वगैरह, ये जो बेसिक लॉज है बच्चों, जिनसे पूरा अपने फिजिक्स की अंडरस्टैंडिंग बनी है, इनको कोई चैलेंज मिला हो। अगर इनको कोई चैलेंज मिलता है तो ये लॉ एप्लीकेबल होना बंद हो जाएंगे। इनको इनफैक्ट हमें लॉ कहना छोड़ देना पड़ेगा, but I think that has not been done so far. तो उस केस में हम लोग, जैसे हम लोग रिलेटिविटी की थ्योरी को लॉ नहीं बोलते हैं, इट्स जस्ट ए थ्योरी, अभी तक उसकी प्रमाणिकता सिद्ध नहीं हुई है, तो उस केस में हम उसको थ्योरी बुलाते हैं। लेकिन क्योंकि ये सारे वेल एस्टैब्लिश्ड, प्रूवन और अभी तक कभी भी किसका एक्सेप्शन भी नहीं निकला है, तो इन्हें हमें लॉ की तरह मानना पड़ेगा, ट्रीट करना पड़ेगा। और Gauss's law भी अगर उसी तरह का एक लॉ है जो कि वैलिड है सभी तरह की सरफेसेस में। इनफैक्ट आपको याद होगा कि एक सिचुएशन में हमने एकदम ही रैंडम सरफेस के लिए प्रूव किया हुआ है, या आप लोगों ने वो मैंने होमवर्क में दिया था वो भी प्रूव किया है कि कैसे ये सिचुएशन में एकदम रैंडम सरफेसेस के लिए we have already proven it for a totally random surface, and that is in fact how we have derived Gauss's law, है ना। तो कई बार ये एक मिथ हो जाती है कि यार सिमेट्रिकल केसेस में ही लगाते हैं क्या अपन, सिमेट्रिकल केसेस में ही हमेशा लगाएं ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन सिमेट्रिकल केसेस में लगाने का बच्चों कुछ तो फायदा जरूर है, ठीक है। यहाँ पे देखना, however using Gauss's law in a symmetrical case is relatively easier, है ना। हमने ये चार्ज को एक स्फेरिकल सरफेस के ही सेंटर पे क्यों रखा, हमने इस चार्ज को स्फेरिकल सरफेस के यहाँ पे भी रख सकते थे, यहाँ पे भी रख सकते हैं, और स्फेरिकल सरफेस ही क्यों, एकदम मतलब रैंडमली इलिप्टिकल सरफेस लीजिए ना इस तरह से, और फिर उस केस में Gauss's law लगाइए। तो देखो लगा तो सकते हैं, बट बात यह कि Gauss's law अपने को ईजी तभी पड़ेगा, उसकी सिमेट्री जब निकल के आएगी सिचुएशन की, तब वो बहुत ही आसानी से आपको रिजल्ट दे देगा इतने मस्त केस से, जैसा कि इस केस में हमने किया। This is probably the easiest thing we have done so far, है ना। ये शायद सबसे आसान चीज है जो कि अभी तक हमने करी है। लेकिन यहाँ पे देखना, अगर मैं किसी भी रैंडम सिचुएशन में Gauss's law लगा के electric field due to point charge भी, पॉइंट चार्ज बड़ा इजी केस है, but electric field due to point charge भी निकालना चाहूं तो उसमें दिक्कत क्या होगी? मतलब दिक्कत होगी, आप बोल रहे हो इजी नहीं रहेगा, मतलब दिक्कत होगी, तो वो दिक्कत क्या होगी तो देखना यहाँ पे इस पॉइंट पी पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन बच्चों ये है ना, you agree के इस डायरेक्शन में आर के ही अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, और इसी केस में यहाँ पे एक एरिया वेक्टर मैं ऐसे लूंगा। तो अगर ये एक रैंडम सरफेस है, अगर एकदम ही रैंडमली शेप्ड सरफेस है, उस केस में अगर मैं देखूं कि एक तो जब भी मैं फ्लक्स निकालूंगा इन दोनों के बीच में एक एंगल आएगा, वो एंगल जीरो डिग्री भी नहीं होगा, वो एंगल डिपेंड करता है सिचुएशन क्या होगी। जैसे कि यहाँ पे देखना, इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, एरिया वेक्टर ऐसे है। अच्छा, कुछ केसेस होंगे यहाँ देखिएगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है और एरिया वेक्टर सेम डायरेक्शन में, but that is not happening in every case, not happening at every point on the surface. तो उस केस में जब हम फ्लक्स की टोटल वैल्यू निकालने की कोशिश करेंगे, उस केस में जब हम क्लोज सरफेस पे E D A cos of theta को इंटीग्रेट करने की कोशिश करेंगे, है ना। देखना राइट हैंड साइड तो still is very simple, right hand side में तो एनक्लोज चार्ज तो क्यू ही होने वाला है, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में जब हम इंटीग्रेट करने की कोशिश करेंगे, एक तो ये थीटा वाली चीज जीरो डिग्री नहीं है, इनफैक्ट ये एक वेरिएबल है, वहां पे दिक्कत देगा ये इंटीग्रल, है ना, क्योंकि ई की वैल्यू आपको पता ही नहीं है। सुनो मेरे भाई, यहाँ पे हम Gauss's law को प्रूव नहीं कर रहे हैं, हमने बेशक लेक्चर थ्री फोर में Gauss's law को प्रूव किया हुआ है by using E is equal to K Q divided by R square, solid angle की अपन ने जो एप्लीकेशन लगा दी थी उस केस में बिल्कुल मस्के से Gauss's law प्रूव हो गया था। But we are doing the other thing right now, please try to understand कि Gauss's law की मदद से इलेक्ट्रिक फील्ड मालूम ही नहीं है, हम अज्यूम करके चलते हैं कि अपने को एमनीजिया हो गया, अपनी जो यादाश्त चली गई, कुलम्स लॉ वाला कुछ भी याद नहीं है, तो चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है पता ही नहीं है। तो उस केस में हम लोग अगर यहाँ पे इस पर्टिकुलर इक्वेशन में ई की वैल्यू निकालने की सोचे तो यार थोड़ा सा इंटीग्रेशन कॉम्प्लिकेटेड हो गया ना, क्योंकि इस चीज को मैं K Q by R square याद ही नहीं है, मेरे को तो पता ही नहीं है, है ना। और देखो इसमें एक और दिक्कत क्या होगी कि ये डिस्टेंस अलग है, तो ये डिस्टेंस अलग है, फिर ये वाला डिस्टेंस भी अलग है, तो कौन सा मतलब ई की वैल्यू भी कांस्टेंट हो गई है, ई भी वेरिएबल है, तो ई भी बहुत ही आसानी से इंटीग्रेशन के बाहर नहीं आ पाएगा जिस आसानी से ये केस में इंटीग्रेशन के बाहर आ गया था। समझ रहे हो आप, समझ रहे हो? तो वो दिक्कत हो जाती है अगर आपके पास एक रैंडम सरफेस है। बट और एग्जांपल लेते हैं बच्चों, एक रैंडम सरफेस तो ऐसी है, let's take another random surface with a slight bit of symmetry. Random surface number two को देखिए, इसकी शेप अभी भी ओवल शेप है, इसकी शेप अभी भी इस तरह से है, इलिप्सॉइड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं बच्चों, थ्री डायमेंशन में इलिप्स है, इलिप्सॉइड, है ना। तो अगर उस चीज में मेरे को एक सिमेट्री क्या दिख रही है कि यस मैंने चार्ज को एकदम सेंटर पे रखा हुआ है, और अगर इससे मैं कोई भी निकलता हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पे बनाऊंगा तो वो इस डायरेक्शन में आएगा। अच्छा, अच्छी बात यह कि उसका भी एरिया वेक्टर इस डायरेक्शन में आएगा। अच्छा, तो इस केस में क्या इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर सेम डायरेक्शन में आता है? तो देखना यहाँ पे भी मैं देख रहा हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ रहा है और एरिया वेक्टर इस डायरेक्शन में ही आ रहा है। तो प्रोबेबली जब मैं फ्लक्स निकालने की इस केस में कोशिश करूंगा तो उस केस में ई डॉट डी ए के बजाय E D A cos zero degree मैं लिख पाऊंगा, जो कि एक्चुअली थोड़ा आसान हो जाएगा राइट हैंड साइड में इंटीग्रेट, लेफ्ट हैंड साइड में इंटीग्रेट करना। राइट साइड तो अभी भी क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट है, बट यस उस केस में मैं क्या बोल पाऊंगा कि ई की वैल्यू सेम है, क्या मैं बोल पाऊंगा कि इस पॉइंट पे बच्चा P1 पॉइंट बोलते हैं इसको, इसको P2 पॉइंट बोलते हैं, तो क्या मैं बोल पाऊंगा कि E1 और E2 की वैल्यू सेम है? क्या as I integrate over this random surface number two उस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होगा, क्या उसको हम इंटीग्रल से बाहर ले पाएंगे? That will not be possible. तो इस केस में E की वैल्यू वेरिएबल होने की वजह से इंटीग्रेशन मुश्किल होगा।
इंटीग्रेशन मुश्किल होगा, पता ही नहीं है भाई जब फंक्शन क्या है तो उसको बाहर कैसे ले पाएंगे। और देखना ऐसा भी नहीं है, इस केस में तो और भी मुश्किल होगा, क्योंकि देखना क्योंकि हर बार इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है लेकिन एरिया वेक्टर उसके अलोंग हो, ये बात की गारंटी नहीं है। समझ में आ रहा है? That theta equal to zero degree still variable only, यहाँ पे और यहाँ पे नहीं, हर एक पॉइंट पे आप लेके देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, एरिया वेक्टर ऐसे होगा। If you get what I am trying to say, this will be still difficult to integrate. My friend, the only thing I am saying here is that look at this third, third surface, which is not a random surface. In fact, this has a perfect symmetry, है ना। इसकी सिमेट्री का क्या रीजन है कि इसका किसी भी तरफ चले जाओ चार्ज से डिस्टेंस सेम है। स्फेरिकल सरफेस की खासियत क्या है, थ्री डायमेंशन में, जरूरी नहीं है राइट लेफ्ट अप डाउन, इस डायरेक्शन में भी अगर आप आ जाओगे तो वो डिस्टेंस सरफेस से पॉइंट चार्ज का आर ही है। इन सभी पॉइंट्स पे, चाहे वो P one, P two, P three बोल दो आप, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम होगी? मतलब ये तो कोई भी बोल सकता है। मतलब ये तो एक थोड़ी सी फील बेस्ड चीज है कि जैसे यार अगर यहाँ पे मैंने किसी एक रिक्शा वाले को भी पूछा कि भैया जी बताइएगा कि यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे इस चार्ज की वजह से क्या जो प्रभाव आएगा वो सेम होने की पॉसिबिलिटी है, मतलब क्या हो पाएगा, आपको क्या लगता है? तो ऐसे इंटरव्यू करके उसको पूछ लिया तो उसको भी लगा हाँ यार ये तो इससे सेम डिस्टेंस पे है, तो कुछ जो भी प्रभाव आप बोल रहे हो वो सेम तो होगा, मतलब कुछ तो बात है, ठीक है। तो ये एक इंट्यूटिव फीलिंग है कि yes at equal distances the value of E will be same. Also in the perfectly symmetrical case of a sphere, if आप अगर ऐसे बनाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड तो एरिया वेक्टर क्या हमेशा उसी डायरेक्शन में होगा? Yes, spherical surface is something जिसमें एरिया वेक्टर चाहे आप कहीं पे भी P one, P two, P three कहीं पे भी ले लें, इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में ही आएगा। इसी वजह से हमने जब फ्लक्स अभी कैलकुलेट किया तो total flux is equal to integration of E D A, cos zero degree भी आया, वो भी सब जगह पे आया, और डेफिनेटली उस केस में ई को भी अपन वेरिएबल नहीं बट कांस्टेंट बोल सकते हैं। केस में ई भी वेरिएबल न को है, कांस्टेंट है। ये बात थोड़ी सी डाइजेस्ट हुई कि नहीं इस पॉइंट में? कहीं पे भी आपको कुछ भी नहीं लिखना था, आपको इनफैक्ट सिर्फ ये समझना था कि random but slightly symmetrical surface, this is random but slightly symmetrical, थोड़ी सिमेट्री तो है यार बट उतनी भी नहीं है जितनी इस केस में। और इस केस में परफेक्टली आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर आके खड़ा हो जाता है, टोटल एरिया का integration four pi R square हो जाता है और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू एक झटके में आ जाती है। तो मेरे कहने का तात्पर्य, मेरे कहने का रीजन बच्चों इस क्वेश्चन में छुपा है। जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो बात आप तक अगर पहुंच गई है, आप इस क्वेश्चन को एक झटके में आंसर कर देंगे। अदरवाइज आई डोंट थिंक।
हम आगे बढ़ सकते हैं। I don't think कि आप लोग गलत करेंगे इसे। बीच बीच में थोड़ा लैग हो रहा है क्या आज? ठीक है, इररिलेवेंट कमेंट्स मुझे नहीं चाहिए लाइव चैट में। थोड़ा सा डिसिप्लिन मेंटेन करिए आप लोग, just because you want to sound smart कई बार कुछ चीज़ें लिखते हैं, do not please do that, ठीक है। दूसरे बच्चे उस चीज़ को रिपोर्ट कर सकते हैं अगर उससे कुछ पसंद नहीं आए तो। मीनवाइल यस, सभी लोग अगर एक ही आंसर डी, डी फॉर दिल्ली बोल रहे हैं तो सभी लोग सही है। But let's go through all the options actually, which of the following is correct. कई बार इनकरेक्ट भी पूछा होता है तो ये पढ़ना बहुत जरूरी है। Gauss's law is valid only for symmetrical charge distribution is a myth and we have successfully busted it. Very good. Gauss's law is valid only for charges placed in vacuum. That is also बच्चा not true. देखना यहाँ पे आपने एक और पॉइंट अगर नोट किया या नहीं किया, बट करना चाहिए कि केप्ट इन ऑल मीडिया के लिए ये Gauss's law वैलिड है। देखो यार, बात तो ये है कि Gauss's law तो लॉ है, <laughs> लॉ को तो मानना ही पड़ेगा। अगर वो लॉ ऐसा होता कि किसी सिचुएशन में कुछ कैसे कुछ कैसे वर्क कर रहा है, तो उस केस में हम उसे थ्योरी बोलते हैं, और वो थ्योरी नहीं है, वो तो लॉ है, ये बात हमको पता है। तो किसी भी मीडियम में, किसी और मीडियम में अगर हमने रखा है तो क्या लिखना पड़ेगा अपने को, उस मीडियम में क्यू बाय एप्सिलॉन लिखना पड़ेगा, एप्सिलॉन नॉट की जगह, और एप्सिलॉन की वैल्यू के टाइम्स एप्सिलॉन नॉट होती है। कर्टिसी कूलम्ब्स लॉ वाला लेक्चर जहाँ पे अपने डायरेक्ट्रिक कांस्टेंट का एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग लिया था, जिसपे बेस्ड कॉम्बैट का पहला क्वेश्चन भी था। In case you have attempted the combat, in case you are not doing those things, आप लोग बोलते हो तो प्रैक्टिस और कराओ कराओ कराओ। जब लाइव संडे संडे टेस्ट होते हैं और वो फ्री होते हैं तो डिस्क्रिप्शन में अभी देखो कॉम्बैट का अगले संडे का लिंक भी है, उसमें स्कॉलरशिप भी जीत सकते हो, बहुत सही चीज़ है, करो, ठीक है, उस चीज़ को करा करो। एनीवे, तो ये चीज़ अगर आपको समझ में आ रही उस केस में let, let's look at C also कि electric field calculated by Gauss's law is the field due to charges inside only. तो यही सबसे बड़ी गलत चीज़ थी जो कि हमने कल बस्ट की थी। कल के मिथ बस्टर सेशन में जो लोग सो गए थे बीच में उन्होंने ज़रूर सी बोला है आज के सेशन में कि इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ अंदरूनी चार्जेस की वजह से ही निकल के आता है। तो उनको मैं बता दूं कि बाहर वाले चार्जेस क्या वहां पे धरना देने के लिए बैठे हैं, क्या लगता है? <laughs> ये मस्त है कि क्या आपको ये लगता है कि Q1 और Q2 का ही इलेक्ट्रिक फील्ड बन रहा होगा जब हम इंटीग्रल निकाल रहे हैं P पॉइंट पे, और उस केस में Q3 जो सपोज बाहर बैठा है तो वो तो धरना बैठा है, वो ये बोल रहा है कि आज मैं इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लगाऊंगा। Q1 Q2 तो लगा रहे हैं, बट Q3 ने यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने से मनिंदर मना कर दिया है क्योंकि आज वो धरने पे हैं। तो electric flux और इलेक्ट्रिक फील्ड में एक डिस्टेंस है ना, एक फर्क होता है, वो यहाँ पे हमने समझाया हुआ है। और वो मिथ बस्टर नंबर 2 था या 3 था जो भी था कल। और देखिए flux of the electric field through a closed surface due to all the charges, all the charges में इनसाइड भी आते हैं आउटसाइड भी आते हैं, ये बात जिन जिन को पता है वो आगे बढ़ सकते हैं इस लेक्चर में, ठीक है। Is equal to the net charge enclosed by the surface. तो this in fact my friend is the statement of Gauss's law. Gauss's law का ही एक अलग स्टेटमेंट मैंने लिखवाया था और ये वो चीज है। If you are through with it, if you understand all these things, then let's do it. Let's do the calculation of Gauss's law. Apply करके इलेक्ट्रिक फील्ड की कैलकुलेशन कैसे करते हैं उसका एक टू स्टेप प्रोसेस है, आप इसको लिख लेंगे, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। If you are trying to find the electric field through Gauss's law, these are two steps, है ना, जो कि मेरी तरफ से मैं सजेस्ट कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत ही स्टैंडर्ड चीज़ है, बट हाँ इसको यूज करोगे तो बड़ी हेल्प हो जाएगी आपको हर केस में, हर रैंडम केस में। जब आप कुछ ये दो टिप्स, आप बोलते हो ना टिप्स दे दो सर JEE क्लियर करने की, ये टिप्स है बेटा, ये टिप्स हैं for selecting an ideal useful Gaussian surface. Ideal surface क्या होती है? वैसे तो कोई भी गॉसियन सरफेस पे Gauss's law वैलिड है, Gauss's law तो लॉ है, लेकिन ये कुछ सरफेसेस है जिनमें अपने को यूजफुल हो जाएगा, प्रोसेस लगाना आसान हो जाएगा। यूजफुल मतलब it will be easier for us to execute Gauss's law to get the value of field. तो देखते हैं क्या है। पहला पॉइंट है कि at every point on the surface the electric field E should be either uniform, यानी कि कांस्टेंट और जीरो। कहने का ये मतलब है कि अगर आप किसी भी एक पॉइंट पे गॉसियन सरफेस के घूम रहे हैं इंटीग्रेट करते वक्त, वैसे भी अपने को घूमना पड़ेगा, तो it will be good, it will be best अगर इन सभी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम हो, कांस्टेंट हो या फिर जीरो भी हो, है ना। ऐसा भी हो सकता है कि सभी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो है तो टोटल फ्लक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगी, बट मोस्ट केसेस में बच्चों ऐसा होगा कि वो कांस्टेंट होनी चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू। और उससे क्या फायदा होगा? उससे बच्चा ये फायदा होगा कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंटीग्रल के बाहर आ जाएगा। ये इलेक्ट्रिक फील्ड जहां पे वेरिएबल था ये इंटीग्रल के बाहर आने से मना कर दिया, इसने बोला कि मैं क्यों आऊं। तो यहाँ पे अगर अलग अलग डिस्टेंस है तो वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड होने की वजह से बाहर नहीं आएगा इंटीग्रल से, बट ये वाला बड़े आसानी से बाहर एकदम से आएगा, है ना। इसको बोला कि तू बाहर आ रहा है क्या खेलने के लिए, बोला कि चल जल्दी से खेलते हैं, अभी मम्मी आई उससे पहले खेल लेते हैं। लेकिन व्हाट अबाउट कोरोना? अरे कोरोना अपने को नहीं होगा। और इसी बच्चे का अगले दिन अखबार में फोटो आता है। और anyway but you hope you understand कि ये बाहर आ गया एकदम से, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होने का फायदा हुआ हमें, इंटीग्रल आसान हो गया। The other thing you need to remember is that at every point on the surface the electric field lines are either parallel और परपेंडिकुलर, है ना। तो इन चीजों को ऑब्वियसली आप पूरे लेक्चर में धीरे-धीरे समझेंगे, बट एक बार मैं मोटा-मोटा समझा रहा हूं यहाँ पे कि कैसे या तो थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री होना, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर का पैरेलल होना, जो कि मोस्ट केसेस में अगेन होगा, वो आपको थीटा से इंडिपेंडेंट डी फाई की वैल्यू देगा और इंटीग्रेट करना आसान हो जाएगा उस केस में। अदरवाइज कहीं पे E D A cos theta आ रहा है तो वो थीटा को कहाँ इंटीग्रेट करते फिरोगे, इतना टाइम किसके पास है आज की लाइफ में। और उसी तरह एक और केस बनता है कि या तो ये परपेंडिकुलर ही है, भाई आपका इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है, लेकिन आप देखेंगे बहुत सारे केसेस में कि एरिया वेक्टर ऐसा है। उस केस में अगर ये दोनों परपेंडिकुलर है तो बोलने की जरूरत ही नहीं कि डी फाई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। बट मोस्ट केसेस में ऐसा होगा जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड अगर एरिया वेक्टर के अलोंग लेंगे तो हमें जानबूझ के एरिया वेक्टर ऐसा क्रिएट करना है जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के पैरेलल हो या परपेंडिकुलर हो, है ना। वो क्लोज सरफेस चुनते वक्त, वो क्लोज सरफेस को सेलेक्ट करते वक्त हमें इन दो पॉइंट्स का ध्यान रखना है कि यस अगर ऐसा होगा तो हमारे ही फायदे में बात हो रही होगी। चलिए इसको एक एग्जाम्पल में लगा के देखते हैं। Most important example of the day which is application number two, application of Gauss's law पढ़ रहे हैं। एप्लीकेशन नंबर वन था आपका पॉइंट चार्ज, एप्लीकेशन नंबर टू आपका है, अरे ये तो कुछ हो गया, कुछ नया था ये। एप्लीकेशन नंबर टू यहाँ पे हो गया field due to infinite line of charge. Infinite line of charge मतलब कि माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक इस तरह की एक लंबी लड़ी लगा दी आपने चार्ज की, जो कि यूनिफॉर्मली चार्ज है। उसका जो चार्ज पर यूनिट लेंथ है वो लैम्डा है। Lambda is the uniform charge per unit length. अगर ये लैम्डा तेरे को नहीं चमक रहा है मतलब तूने पाप ऑलरेडी कर लिए हैं, बहुत बढ़िया। अभी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बच्चों चल ही रहा है। In case you are thinking हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स सक्सेसफुली कर लिया, अब gauss's law, फिर कैपेसिटर, मजे आ गए तीन chapter. Let me tell you कि ये पूरा एक ही चैप्टर है असल में, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंडर ही आता है। जब चार्जेस मूव करने लगते हैं, स्टैटिक नहीं होते, तो वो करंट हो जाता है, ठीक है। ये सारा अभी अभी इलेक्ट्रोस्टैटिक चल रहा है, बट अपन इसको, मैं इसको इस तरह से एग्जीक्यूट करता हूँ, ये बेस्ट तरीका है। इस तरह से अपने आ, एक के बाद एक चैप्टर्स हो रहे हैं, वही सीक्वेंस में होने चाहिए, ऐसा मेरा पूरा मानना है, क्योंकि उसी से सिलेक्शन होता है। And I have tried and tested a lot of things in my last twelve years of teaching कि मैंने अगर ये चैप्टर पहले पढ़ाया बच्चों को तो क्या फ़ायदा हुआ, मैंने ये चैप्टर अगर इससे पहले पढ़ा दिया तो क्या फ़ायदा हुआ। इनफैक्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि अपन करते हैं, मीनवाइल आप डायग्राम बनाओ, लिखो कि एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से पहले, है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से इनफैक्ट शायद चौदह पंद्रह दिन पहले अगर आप ग्रेविटेशन बच्चे को पढ़ा के छोड़ दो, ग्रेविटेशन बच्चों एक ऐसा टॉपिक है जहां पे ग्रेविटेशनल फील्ड, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बच्चा जब डेप्थ में पढ़ता है तब जाके इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल उसके लिए मस्का हो जाता है, ठीक है। फिर जब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कुछ एडवांस्ड कंसेप्ट्स आते हैं जैसे कि gauss's law, जो कि ग्रेविटेशन में होता नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे पढ़ते हैं तो वहां पे भी बना सकते हो उस तरह का कंसेप्ट बच्चों। यस, उस तरह की चीजें फिर आपको आसान हो जाती है अगर आप इलेक्ट्रोस्टैट से दस पंद्रह दिन पहले ग्रेविटेशन पढ़ते हैं। That is what we do on subscription. मैं बच्चों को ऐसे ही पढ़ाता हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके स्कूल का टेस्ट जनवरी में है ग्यारहवीं का, लेकिन हम मार्च में ग्रेविटेशन पढ़ते हैं ताकि अप्रैल में इवॉल्व में बैठते से ही सारी चीज़ें दिमाग में अलग लेवल पे जाए। नहीं।
आई होप आपने डायग्राम बना लिया जिसमें ये चार्ज पर यूनिट लेंथ का क्या मतलब है कि कितना चार्ज है एक यूनिट लेंथ में, एक मीटर में लैम्डा चार्ज है। इस तरह से आप लैम्डा की, आ, लैम्डा की डेफिनेशन भी ऐसे लिख सकते हैं, क्यू बाय एल, ना। बट यहाँ पे टोटल चार्ज या टोटल लेंथ तो दिया होता नहीं, क्योंकि ये तो इनफाइनाइट है, टोटल लेंथ तो लिटरली इन्फिनिटी है। हम उस चीज़ को क्या लिखते हैं, D Q by D L. D L length में, डी एल लेंथ में इसके छोटे से डी क्यू चार्ज होगा तो D Q by D L, उस तरह के डायमेंशन होंगे इस लैम्डा के। तो बच्चों ध्यान देना, यहां से आर डिस्टेंस पे है ना, R is the perpendicular distance of point P from the line of charge, electric field की वैल्यू कितनी होगी। अच्छा, आप में से कई बच्चों को इलेक्ट्रिक फील्ड की ये वाली वैल्यू ऑलरेडी याद होगी, two K by lambda, two K lambda by R. हाँ, अर्पित ने, ऐसे बहुत सारे बच्चों ने लिख दिया ऑलरेडी बिकॉज दे रिकॉल के हमने इसको इंटीग्रेशन से सॉल्व किया था। बट बच्चों आज हमें इसे Gauss's law से सॉल्व करना है, और Gauss's law लगाते वक्त हमको किस चीज़ का ध्यान रखना है, Gauss's law लगाते वक्त हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो भी हम सरफेस ले रहे हैं वो हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की सेम वैल्यू दे और पैरेलल डायरेक्शन में उसका एरिया वेक्टर हो। तो मुझे ये एक विजुलाइज करके बताओ कि किस तरह की गॉसियन सरफेस यहाँ पे हमें लेनी चाहिए, स्पेशली जब इसका हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायग्राम ड्रॉ कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। लेक्चर सेवन ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आपको याद होगा कि इससे निकलती हुई जो फील्ड लाइंस हैं, इससे निकलती हुई जो फील्ड लाइंस हैं वो कैसी है, जिस तरह से एक ट्यूबलाइट से निकलती हुई प्रकाश है, जिस तरह से एक फुलझड़ी है जिसमें से हर डायरेक्शन में, याद है फुलझड़ी का एग्जाम्पल लिया था, क्योंकि फुलझड़ी कहीं पे छोटी होती, कहीं पे बड़ी होती, मोटी होती, तो वो अलग अलग रेट पे जलती है। लेकिन एक परफेक्ट वो आता है ना आजकल सिलेंड्रिकल फुलझड़ी, उसमें कैसे सेम रेट से हर डायरेक्शन में। What should be the ideal Gaussian surface, a useful Gaussian surface which will make the electric field due to this infinite line of charge, है ना, along the area, है ना, क्योंकि इसका देखना इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है, इसको थोड़ा सा थ्री डायमेंशन में फील देंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से इसकी है ना, हर डायरेक्शन में इस तरह से थ्री डायमेंशन में इस तरह से जा रहा है। और उस केस में बच्चों, उस केस में बच्चों, उस केस में हमें डेफिनेटली एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस लेनी पड़ेगी। Anybody who is written cylindrical Gaussian surface is absolutely right, है ना। सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस क्यों लेंगे देखना है यहाँ पे, थोड़ा सा फील भी करना है, इस चीज को फील करेंगे पहले अपन, फिर डेफिनेटली डिराइव करने में तो एक सेकंड लगेगा। बट आप लोग भी एक डायग्राम बनाना। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है ना, डॉटेड मतलब पीछे की तरफ है, बोल्ड वाली आपकी तरफ आ रही है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है जो कि इस तरह से हर डायरेक्शन में फट पड़ी है, और उसको अगर आपको ऐसे कवर करना है कि हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, एरिया वेक्टर जहां पे भी, जैसे पी पॉइंट पे अपन निकाल रहे हैं, तो बच्चों देखना यहाँ पे पी पॉइंट पे अगर हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू या फ्लक्स की वैल्यू, है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पे निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक ऐसा एरिया वेक्टर लेना पड़ेगा मेरे दोस्त जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग है। पॉइंट नंबर टू, जो आइडियल गॉसियन सरफेस डिसाइड करते वक्त हमने एक फैक्ट समझा है कि हाँ कहीं पे भी जहां पे भी हम एरिया वेक्टर लेंगे, we will try to make it such that area vector electric field के अलोंग होगा। अच्छा, ये क्योंकि एक थ्री डायमेंशन में सरफेस है, क्योंकि ये एक क्लोज्ड सरफेस है बच्चों, तो इसका ऐसे नहीं कि सिर्फ कर्व्ड पार्ट होगा, इसका टॉप पार्ट भी होगा, इसका टॉप पार्ट भी होगा। बट क्या आप देख पा रहे हैं कि टॉप पार्ट्स का ये जो एरिया वेक्टर है, इसको एक बार हम येलो से ही बनाते हैं, इसमें दिखेगा नहीं है ना, ये जो एरिया वेक्टर है इस टॉप पार्ट का, वो perpendicular to electric field lines हो जाएगा। ये इस पूरे फेस का जो कि बॉटम फेस है, इसका पूरे का एरिया वेक्टर क्या मैं बोल सकता हूं, इलेक्ट्रिक फील्ड से परपेंडिकुलर होगा। और अगर वो परपेंडिकुलर होगा तो उन केसेस में इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू जीरो हो जाएगा, फ्लक्स का वैल्यू सॉरी जीरो हो जाएगा। और जिन केसेस में पैरेलल आ रहा है, जिन केसेस में ये अलोंग आ रहा है, अलोंग आ रहा है, उन केसेस में ऐड हो जाएगा। तो do you understand the use of a perfect Gaussian surface here, है ना। ये गॉसियन सरफेस आपकी परफेक्ट है जी, क्योंकि इस केस में हो क्या रहा है, जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है एरिया वेक्टर से, वहां पे फ्लक्स बन जाएगा, जहां पे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वहां पे जीरो हो जाएगा, है ना। और उन केसेस में देखना और आइडिया लेंगे हम एक इस तरह की डायग्राम बना के। तो यहाँ पे बहुत सारा कचरा अगर नहीं हो, I think this this is fine, but थोड़ा सा यहाँ पे अपने को कचरा कम करना पड़ेगा। और अब डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं, अब हम इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आपने इस पॉइंट से लिखना चालू करना है, डायग्राम भी नहीं बनाया तो डायग्राम बनाना चालू कर दो बच्चों, जल्दी से चालू कर दो कि यस कैसे देखना, जो फेसेस हैं इस सिलेंडर के, जो फेसेस है बच्चा, ये जो टॉप फेस है इसका एरिया वेक्टर ऐसे होगा, और कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज से इस डायरेक्शन में होगी, इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इन डायरेक्शंस में होंगी, but not limited to that. तुम ये देख रहे हो, ये थ्री डायमेंशन में देख रहे हो कि कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे आ रही है। यहाँ पे अगर मैं कोई एक एरिया वेक्टर ले रहा हूं, उस एरिया वेक्टर के अलोंग ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आ रही है, है ना। यहाँ पे एरिया वेक्टर ले रहा हूं तो उस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के अलोंग ही एरिया वेक्टर आना चाहिए, ये अपनी कंडीशन थी। और फेसेस पे इनफैक्ट नीचे वाले फेस पे भी, इनफैक्ट नीचे वाले फेस पे भी अगर मैं देखूं एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, area vector is like this and electric field is like this, so they are definitely perpendicular, they are definitely perpendicular. And this is kind of like this. यहाँ देखना, यहाँ पे अगर हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का एक आइडिया पहले ही ले लिया था, कौन से लेक्चर की बात है, lecture number 7 I think, electric field lines due to an infinite line of charge कैसी होगी, ये फीलिंग्स ली थी अपन ने कुछ ऐसे बहुत सारे डायग्राम्स में। यस, इस केस में अगर अपने को इस तरह का एक सिलेंडर दिख रहा है, तो चढ़ा हुआ सिलेंडर अगर नहीं दिख रहा है तो देखना यहाँ पे इस तरह का एक सिलेंडर हमने लिया था। हाँ, इक्विपोटेंशियल सरफेस के केस में भी हमने ऐसे डायग्राम देखेंगे, एग्जैक्टली वो इक्विपोटेंशियल सरफेस भी क्या फॉलो करती है, यस एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड सेम डायरेक्शन में होगा, यस बच्चा, या फिर area itself is perpendicular to the electric field line. तो ये कर्व्ड एरिया है, ये कर्व्ड एरिया है बच्चा, ये आपका जो कर्व्ड एरिया है, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड से परपेंडिकुलर होना चाहिए। और इस तरह से ये एक सिलेंड्रिकल सरफेस हमने ली है जिसका फेस भी तो देखो, फेस पे अगर मैंने एक छोटा एरिया डी ए ले लिया है, देखना ये फेस का एरिया वेक्टर है, but every field line is perpendicular to it. I think इससे ज़्यादा तो तुम क्या ही समझोगे। यहाँ पे मैंने एरिया वेक्टर लिया है, ठीक है, फील आ गई, ओके, ये परपेंडिकुलर है, तो हैशटैग फील आ गई मेरे दोस्त। आज का हैशटैग क्या है, ये हैशटैग आज तो फील आ गई, ओके, फील आना भी, या in fact feel itself is a very popular IIT Bombay lingo का वर्ड है। फील आ गई हो तो ठीक है यार, हैशटैग फील आ गई से शेयर कर देना। But yes, this is the idea. Coming back to the situation where हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फ्लक्स निकालना है बच्चों। तो देखना यार, अब यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं कि टोटल फ्लक्स, Gauss's law लगाएंगे, total flux is equal to integration of E dot D A is equal to Q enclosed by epsilon naught. देना दोनों side, left hand side right hand side, step by step अपन लिखते जाएंगे कैसे कैसे चेंज हो रही है। तो मुझे ये बताओ कि क्या इन सभी पॉइंट्स पे बच्चों, क्या इन सभी पॉइंट्स पे, I am asking you this, P point के अलावा पी वन, पी टू, इस साइड में भी आ जाओ पी थ्री, क्या इन सभी पॉइंट्स पे ई की वैल्यू सेम है? क्या ई और डी ए सेम डायरेक्शन में भी है? थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री है, ठीक है। तो क्या क्या चीज़ें मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि ई डॉट डी ए सबसे पहले तो E D A cos zero degree हो जाएगा और ई डी ए में भी ई को आप बाहर ले सकते हो, सिर्फ डी ए का आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। ये बात समझ में आ रही है? लेफ्ट हैंड साइड समझ में आ रही है सभी को कि हाँ यार पैरेलल है, पैरेलल है, यहाँ पे परपेंडिकुलर है तो यहाँ का आपको एरिया नहीं लेना है, यहाँ पे नीचे वाले बॉटम फेस पे भी एरिया परपेंडिकुलर है तो यहाँ का एरिया नहीं लेंगे। ये एरिया का इंटीग्रल में कौन सा एरिया लेंगे बताना जरा। ये एरिया का इंटीग्रल जो कि आप एक्चुअली इस पूरी क्लोज्ड सरफेस पे करने वाले हो, पूरी क्लोज्ड सरफेस पे करने वाले हो, इसकी लिमिट्स क्या लिखेंगे वो भी बताना। दूसरी बात, this is equal to this, उसका आप रीजन देंगे that E is same at all points on the curved surface, ये भी बोलेंगे, ठीक है। और Q एनक्लोज्ड में कितना अमाउंट ऑफ चार्ज एनक्लोज्ड है इस क्लोज्ड गॉसियन सरफेस के अंदर, ठीक है। एक साथ सारी चीजें मैं नहीं पूछ रहा हूं, but I am giving you an idea कि यहां से यहां तक का चार्ज एनक्लोज्ड कितना है ये भी निकाल के बताएं मुझे, ठीक है बच्चों। अगर ये लेंथ एल है, the length of the cylinder अभी तक मैंने मेंशन नहीं किया बट अब मैं मेंशन कर रहा हूँ, एल है, एच भी ले सकते हो, हाइट बोल सकते हो उसको, बट लेंथ लेते हैं क्योंकि लाइन ऑफ चार्ज है ना, लेंथ लेते हैं अपन। एल लेंथ का मैंने सिलेंडर ले लिया, यहां से यहां तक की लेंथ अगर एल है तो कितना अमाउंट ऑफ चार्ज हो जाएगा इसमें, या आप बोल सकते हैं कि अगर lambda charge D Q charge D L length में देता है, then D Q equal to lambda D L, और yes charge present in, है ना, in this segment will be lambda into L simply, क्योंकि एल लेंथ के अंदर, जीरो से एल लेंथ के अंदर आपको कितना charge enclosed in the cube चाहिए थे। तो ये एक और चीज़ है जो कि अपन यूज कर लेंगे। वहां पे राइट हैंड साइड में मैं क्यू एनक्लोज की वैल्यू लिखूंगा। ये थोड़ा फैंसी तरीका है लिखने का, लेकिन मैंने कैसे लिखा है इसको सिंपली कि यहां से यहां तक एल लेंथ में कितना चार्ज होगा, lambda into L, as simple as that ना। Lambda is the charge per unit length into length. जब बच्चों अगर आपको जैसे पूछते हैं कि एक पर्टिकुलर वॉल्यूम में कितना मास होगा तो आप क्या करते हैं, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, है ना। डेंसिटी एक टर्म है जो कि चार्ज डेंसिटी भी हो सकती है, मास डेंसिटी भी हो सकती है। उसी तरह से आपने अगर वॉल्यूम इनटू डेंसिटी किया, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम करते थे, तो यहाँ पे linear charge density into length करते हैं, सिंपल सी बात है। Thing that thing divided by epsilon naught, दो तीन तरीके से मैंने समझा दिया, I hope that is clear. ये चीज लिखेंगे, लेकिन इस चीज को कहां से कहां तक इंटीग्रेट करेंगे, अभी तक हमने इंटीग्रेशन की लिमिट सेट नहीं की, यहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे। Let me take it on the next, next page also. क्या मैं बोल सकता हूँ कि एल लेंथ के अंदर देखना फिर से यहाँ से यहाँ तक में ना, क्योंकि ये थ्री डायमेंशन में है, यहाँ से यहीं तक क्यों ले रहा हूँ मैं, सेंटर से सेंटर, अपवर्ड फेस और डाउनवर्ड फेस के सेंटर से सेंटर तक ले रहा हूँ। मैं क्या लिख रहा हूँ कि ई का वैल्यू निकालने के लिए हमें पूरे सरफेस पे इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, और अगर ये चीज़ lambda into L by epsilon naught है, तो मुझे बताओ कि पूरे सरफेस का कौन सा एरिया। तो आपने देखा कि सिर्फ कर्व्ड पर, कर्व्ड पोर्शन का एरिया ही कंट्रीब्यूट किया है, सिर्फ और सिर्फ कर्व्ड पोर्शन का एरिया ही फ्लक्स में बच्चों कंट्रीब्यूट किया है। हमने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड जब इस डायरेक्शन में है उस केस में तो एरिया वेक्टर ने यहाँ पे फ्लक्स में कंट्रीब्यूट ही नहीं किया है। तो क्या हम फेस के एरिया वेक्टर को इंक्लूड करेंगे? क्या हम pi R L into pi R square plus pi R square भी लिखेंगे? No, we have to just write the area of curved surface. Curved area का सरफेस लिखेंगे हम। रीजन बीइंग कि फेसेस का टॉप एंड बॉटम का there is no contribution in flux, there is no contribution in flux ना, no flux given by the top and the bottom end, है ना, that is the reality. Bottom का भी एरिया और इसका भी एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, इसको तो हमने कल विजुअलाइज भी किया था बहुत अच्छे से कि there is no electric field line, है ना, याद है क्यूब के केस में, which is crossing the base. Actually all the field lines are actually lying in the plane of the base. Base के प्लेन में लाई कर रही है मेरे भाई, इनको क्रॉस करके नहीं जा रही है। तो किसी भी फेस के थ्रू फ्लक्स का वैल्यू क्या आ रहा है, जीरो, और आपको सिर्फ कर्व्ड पोर्शन में फ्लक्स की कंट्रीब्यूशन दिखाई देगी। हमने एरिया ऑफ द कर्व्ड ही लिया, ये बात क्लियर है। और area of the curved of this cylinder is how much, 2 pi R L, है ना। अच्छा यहाँ पे देखना, ये एल ले लिया अपन ने, यहाँ से R L is equal to pi L lambda L divided by epsilon naught में एल भी कैंसिल हो जाएगा, बहुत अच्छी बात, एल भी कैंसिल हो रहा है, बहुत ही बेहतरीन। तो उस केस में ई की value is equal to one by, देखना मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, 2 pi epsilon naught lambda by R लिख सकते हैं। बट क्या ये एक फैंसी तरीका है जिसमें के को अगर हम लिखें तो E is equal to two K भी लिख सकते हैं, लैम्डा बाय आर भी लिख सकते हैं। तो this is something we have already proven.
This is in fact one expression जो कि हम ऑलरेडी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में प्रूव कर चुके हैं। इनफैक्ट इससे भी बियॉन्ड वाली चीज़, जैसे ये तो इनफाइनाइट का बट सेमी इनफाइनाइट का एक random alpha beta angle subtend करने वाले वायर का पी पॉइंट जो कि आर डिस्टेंस पे है, कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, उसका हमने परपेंडिकुलर कंपोनेंट लिखा हुआ है, हमने इसका पैरेलल कंपोनेंट लिखा हुआ है। याद है वो मीम्स बनाए थे, वो वाला लेक्चर था ये, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक ये जिसने नहीं देखा देख लेना, लेक्चर सिक्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, this is in L six of electrostatics, ठीक है। लिख भी दिया है तो भी बच्चे कमेंट में बोलेंगे सर कौन सा लेक्चर, लिख भी दिया है। चलो तो इसमें याद है आपको जब हम अल्फा और बीटा की वैल्यू को दोनों को 90 डिग्रीज लिखते थे, we are basically talking about infinite, infinite wire, ठीक है, और दोनों को 90 डिग्री आर आ जाता था उस केस में ये चीज़ जीरो आती थी, बट ये वाली चीज़ टोटल इनफाइनाइट वायर के केस में आती थी। और एक को ही 90 डिग्री रखेंगे, एक को 0 डिग्री रखेंगे, मतलब यहीं तक। सेमी इनफाइनाइट के लिए आप क्या फंडा बोल सकते हैं, है ना, एक 90 एक 0 डिग्री, उस केस में के लैम्डा बाय आर हो जाता है, बट इस केस में अपन ऐसे कर रहे हैं। This is a totally different method. This is in fact application number two of Gauss's law. We are finding field due to an infinite line of charge. जब बाय द वे ये वाला फॉर्मूला Gauss's law से नहीं आ पाएगा, अगर आप सोच रहे हो ये वाला फॉर्मूला और ये वाला फॉर्मूला भी सर Gauss's law से निकालते हैं। Gauss's law सिमेट्रिकल सिचुएशंस में काम करता है। सिमेट्री तभी है जब अल्फा और बीटा की वैल्यू 90 90 है, या एट मैक्स आप बोल सकते हो सिमेट्री तभी है जब इस वायर को आधा काट दे, सेमी इनफाइनाइट कर दे। अगर पूरे वायर की वजह से उतना आ रहा है, आधे वायर की वजह से क्या आएगा, ये लैम्डा बाय आर, ये लैम्डा बाय आर ऐसे भी आता था, याद करो। Root two K lambda by R वगैरह वो सब नहीं लिखेंगे इस केस में, बस इतना ही कर पाएँगे। There are obviously some limitations of Gauss's law, which is that ये वाला और ये वाला फॉर्मूला Gauss's law से तो नहीं आएगा। तो सर कैसे करेंगे, तो किया हुआ है इंटीग्रेशन से, याद करो, ठीक है। तो integration is the only, is in fact the better method. Gauss's law तो टाइम पास है, आप ऐसे बोल सकते हैं, बट मैं नहीं मानता। मैं मानता हूँ कि Gauss's law बहुत अच्छा एक ऐसा कंसेप्चुअल चीज़ है जो कि जिस पे बेस्ड बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। कि why should we take this kind of Gaussian surface, है ना। तो हमने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड से परपेंडिकुलर होती हुई हमें एक सिमेट्रिकल गॉसियन सरफेस लेनी है कि हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड एरिया वेक्टर के डायरेक्शन में भी हो, है ना, और हर एक पॉइंट पे मतलब ब्यूटीफुल एक सिमेट्री आ जाए, तो वो हुई सिलेंड्रिकल सरफेस। वन और टू एक्चुअली दो कर लिए, एप्लीकेशन नंबर थ्री है ये। एप्लीकेशन नंबर वन क्या था, पॉइंट चार्ज का, टू क्या था, लाइन ऑफ चार्ज का, और थ्री बच्चों क्या है, the field due to of uniform infinite sheet of charge. Infinite है ये, इनफाइनाइट है ये, मान लो मतलब बोला है तो है, इनफाइनाइट है असल में। इसको इमेजिन करना पड़ेगा आपको कि ये उस डायरेक्शन में पूरा ऐसे रखा हुआ है, एक इनफाइनाइट मतलब बड़ा लंबा सा है। और इसके लिए बच्चों हम एक सिग्मा टर्म यूज करते हैं। Sigma is the surface charge density, मतलब कि चार्ज पर यूनिट एरिया। हम यहाँ पे सिग्मा को इनफैक्ट लिखेंगे, कितना चार्ज है।
Per unit area d Q by d A. Is that clear? ये हमने पहले भी कुछ चीज़ें पढ़ी हुई तो बेटे यहाँ पे इस केस में मुझे बताओ किस तरह की गॉसियन सरफेस लेनी पड़ेगी। What type of Gaussian surface should we take to determine the electric field due to an infinite sheet of charge? इसके इलेक्ट्रिक फील्ड को डिटरमाइन करने के लिए पहली बात तो गॉसियन सरफेस कैसी ले ये सोचना पड़ेगा, और ये हमको सोचना पड़ेगा उन सिद्धांतों के हिसाब से जो हमने दो टिप्स समझी हैं कि यस आपको क्या करना पड़ेगा कि इससे एक ऐसी दूरी पे सरफेस लेनी है जहाँ पे सभी पॉइंट्स पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम हो, ऑल्सो इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी सरफेस की एरिया से परपेंडिकुलर हो। चलो उस केस में एक्चुअली बहुत ऑप्शन है, इस केस में बहुत सारे ऑप्शन हैं। अरे यार देयर इज सम लैग और सब कुछ तो हो रहा है, ये सारी चीज़ें ना। अब मुझे थोड़ा सा ना कुछ नया तरीका निकालना पड़ेगा। Maybe there is a small small lag happening in between, ठीक है, बट उसको थोड़ा सा आप लोग, अ, ये भी हो सकता है, ये ज़्यादा पॉसिबिलिटी इनफैक्ट कि आपके एंड पे लैग आपके, अ, रिचार्ज ना करने की वजह से हो रहा है। <laughs> Very good, those are all very interesting answers. Cube, cuboidal ये भी हो सकता है, क्यूबॉइडल भी हो सकता है और सिलेंड्रिकल भी हो सकता है। तो देखना हम कैसे कैसे अलग अलग शेप के लिए निकालेंगे। पहली बात तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा है वो फील लेनी पड़ेगी आपको। भाई ये इनफाइनाइट प्लेन है, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा, पॉजिटिव है तो इससे दूर जा रहा होगा। अच्छा इसकी दूसरी तरफ भी इमेजिन करो, इसकी पिछली साइड भी तो इमेजिन करो, पॉजिटिव है तो उससे दूर जा रहा होगा, तो क्या वो ऐसे नहीं जा रहा होगा? तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइंस हैं due to an infinite plane sheet of charge. Uniform sheet होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होगी तभी जाके ये इलेक्ट्रिक फील्ड भी यूनिफॉर्मली स्पेस्ड होगा, यानी कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों में कांस्टेंट होगा। इस साइड में ये डायरेक्शन है, पीछे की साइड में वो डायरेक्शन है, चमक रहा है। और इस चीज को एग्जीक्यूट करने के लिए आप सोच के देखिए, क्या हम यहां पे एक इस तरह की सरफेस ले ले बच्चों, है ना, इसको भी हम सिलेंड्रिकल शेप ही बोलेंगे। देखना कैसे यहां पे ये कट करके एक्चुअली दूसरी साइड में एक्सटेंड करेगा। पिछली वाली साइड को मैं डॉटेड बना रहा हूँ, ठीक है, पिछली वाली साइड को मैं डॉटेड बना रहा हूँ और वो उधर एक्सटेंड करके ये ऐसा दिखाई देगा, चमक रहा है तुम्हें। और वो भी क्योंकि थ्री डायमेंशन में है। आप लोग भी ये डायग्राम बनाइए कैसे हम एक थ्री डायमेंशन की गॉसियन सरफेस ले रहे हैं जो कि इस तरफ और उस तरफ दोनों आर पार हो रही है एक तरह से, है ना, इस इनफाइनाइट शीट के थ्रू ये आर पार हो रही है। और ये एक गॉसियन सरफेस लेने का क्या रीजन है, यस उसको हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे कि क्या रीजन है कि इस फेस का एरिया अभी इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में है, इस फेस का ही नहीं, इनफैक्ट पीछे वाले फेस का भी एरिया इस इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में है बच्चों। और जो भी कर्व्ड पार्ट है, देखना यहाँ पे मजेदार बात यह है कि जो भी कर्व्ड हिस्से का एक छोटा एरिया भी अगर मैं लेता हूं, उसका एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर है इस बार, उसका एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के इस बार परपेंडिकुलर हो गया है। That is really interesting, this is a really interesting choice of Gaussian surface. We can imagine it like this also, है ना। ये देख लो, इस वाले डायग्राम को भी देख लो कैसे आर पार हो रही है, आपको समझ में आ रहा है, आर पार हो रही है, ये सिलेंडर, ये सिलेंडर। तो इस चीज़ को मैंने बेसिकली ऐसे बताया, ठीक है, ये अपने हाथ से ड्रॉ करके ऐसे बता दिए। डॉटेड मतलब आर पार हो रही है, उस साइड में देखो निकल भी रही है, उस साइड में निकल भी रही है, इसको ऐसे अपन ने बना दिया, ये निकल रही है। ओके, तो what do you think, let's say now the value of total flux is, है ना, इसको एक सेकंड में देखना आंसर आता है, तो आंसर लिटरली एक सेकंड में आ जाता है बच्चों, इतना डिफिकल्ट है ही नहीं है। उस केस में क्यू एनक्लोज्ड भी बहुत आसानी से निकाला जा सकता है और फ्लक्स तो और भी आसानी से निकाल सकते हैं, देखना कैसे, लेकिन ये अपने को लिखना पड़ेगा, ये Gauss's law का मैथमेटिकल फॉर्म है, इसको पहले अपने को लिखना पड़ेगा, इसको नमन करना पड़ेगा कि गॉस बाबा की जय, गॉस बाबा हमें ज्ञान देना कि हम इस पूरे चीज़ पे Gauss's law आपका लॉ है वो लगा सके। तो देखना लेफ्ट हैंड साइड को हम कैसे लिखेंगे कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की हर एक पॉइंट पे क्या वैल्यू सेम है बच्चा, क्या मैं बोल सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे इस पूरे फेस पे, क्योंकि ये सेम डिस्टेंस पे होगा। लेट से अगर आपको डिस्टेंस चाहिए तो आप आर भी ले सकते हो, बट मजे की बात यह है कि उस डिस्टेंस पे डिपेंड ही नहीं करेगा। ये डिस्टेंस भी आप एल बाई टू ले सकते हो ना, L is the length of the cylinder अपन ने लिया सपोज, आप ये एल बाई टू ले सकते हो और इस एरिया को अपन ए लेंगे। बट मैं कह रहा हूँ इन सभी पॉइंट्स पे, इन सभी पॉइंट्स पे भी क्या मैं बोल सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू सेम होगी। How is that? Because of symmetry यार, मतलब हर बार हम इस चीज़ को लिखना भी जायज़ नहीं है कि इन सभी पॉइंट्स पे सिमेट्री से ई की वैल्यू तो सेम है, एरिया वेक्टर उनके अलोंग है। क्या मैं E D A cos zero degree भी लिख सकता हूँ और ई डी ए में ई को मैं बाहर भी ले सकता हूँ, right. That is nothing but Q enclosed. अच्छा, इस चीज में कितना चार्ज एनक्लोज्ड है यहाँ पे देखेंगे ध्यान से कि कितना चार्ज अंदर में एनक्लोज्ड है, इसके अंदर में कितना चार्ज एनक्लोज्ड है बता सकते हैं। Q enclosed is nothing but sigma into A, very simple. अगर हम ये सरफेस एरिया बच्चों ए ले रहे हैं, area of the face A ले रहे हैं, इस साइड भी ए है, लेकिन ये अंदर बाहर बीच वाली सरफेस ए एरिया का चार्ज बना रही है, और कितना चार्ज यहाँ पे समाया हुआ है इस प्लेन शीट में, सिग्मा इंटू ए, है ना, क्योंकि sigma is Q by A, है ना, sigma is D Q by D A लिखना ज्यादा एप्ट है, लेकिन ए एरिया में क्यू चार्ज है वैसे भी बोल सकते हो, और ऐसे भी बोल सकते हो कि डेंसिटी इंटू एरिया, जैसे वॉल्यूमेट्रिक डेंसिटी इंटू वॉल्यूम से चार्ज आ जाता है या मास आ जाता है, वैसे density surface charge density into area से आपके पास चार्ज आ जाएगा। तो उस केस में इंटीग्रेशन के लिमिट्स क्या रखें और राइट हैंड साइड क्या रखें। देखना राइट हैंड साइड को मैंने Q enclosed by epsilon naught लिखा है, जो कि सिग्मा ए है बच्चा।
और लेफ्ट हैंड साइड में क्योंकि ई की वैल्यू सेम है, लेकिन एरिया वेक्टर टोटल कितना है देखना, इस तरफ भी एरिया है, इस तरफ भी एरिया है। इनफैक्ट बच्चों देखना यहाँ पे ई इंटू ए प्लस और ई इंटू ए प्लस है ना, क्योंकि एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों सेम डायरेक्शन में है। आप देख रहे हो कैसे दोनों डायरेक्शंस में इलेक्ट्रिक फील्ड जो ग्रीन से बना हुआ है वो एरिया के अलोंग है, एरिया के अलोंग, ठीक है। तो यहाँ पे भी ई है और यहाँ पे भी ई है। अपन ने ऐसे भी सिचुएशंस देखी थी जहाँ पे अंदर कोई चार्ज समाया हुआ नहीं था, तो एक तरफ माइनस ई ए था, एक तरफ प्लस ई ए था, नेट फ्लक्स जीरो हो रहा था, याद आ रहा है? तो ये वो नहीं है, यहाँ पे दोनों साइड में फ्लक्स की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है। तो those are small things but very interesting things. Flux की value plus E dot A आ रही है, प्लस ई ए आ रही मतलब, ठीक है। तो प्लस ई ए इधर से भी आ रहा है और इधर से भी प्लस ई ए आ रहा है। तो क्या उस चीज को टू टाइम्स ई ए लिख देना डायरेक्टली, टू ई ए हो जाएगा और ई की वैल्यू ए ए कैंसिल हो जाता है, देखना sigma by two epsilon naught होता है। इनफाइनाइट प्लेन शीट से आप कितने डिस्टेंस दूर हो उस पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है ना। ओवर एक्साइटमेंट में ये मत भूल जाना this is independent of L, of L मतलब कि distance of the point P from the sheet. बात ये रही कि आप शीट से कितना दूर हो उस पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है। इनफाइनाइट शीट है, आप उससे बहुत दूर भी चले जाएंगे तब भी वो इनफाइनाइट दिखेगा, आप उसके बहुत करीब आ जाएंगे तब भी वो इनफाइनाइट ही दिखेगा। That is the beauty. And in fact इस चीज़ को आप लोग नोट डाउन करते वक्त ये भी सोच ले दिमाग में, क्या ये डायमेंशनली करेक्ट है बच्चों, क्या ये आंसर डायमेंशनली करेक्ट है, क्या ये वाला भी आपने वैसे कर ही लिया होगा क्योंकि हमने पहले किया हुआ है, तो उस समय भी बोला था मैंने चेक कर लेना डायमेंशनली करेक्ट है कि नहीं, डायमेंशंस इसके इलेक्ट्रिक फील्ड वाले आ रहे हैं कि नहीं, और क्या इसके भी आ रहे हैं, ठीक है जी, इसके भी डायमेंशंस इलेक्ट्रिक फील्ड वाले आ रहे हैं, चार्ज बाय एरिया वाले आ रहे हैं, देख लो charge by area into epsilon naught denominator में आ रहे हैं, यस आ रहे हैं। तो यस, इस चीज़ को आप ऐसे कर सकते हैं। इस चीज़ को देखना मैं एक और तरह से करूंगा कि आप क्यूब भी ले सकते हैं। You can take a cube, you can take a cubical Gaussian surface as well ना। इस क्यूब का देखना एक फेस का, एक फेस का एरिया ए है, ठीक है। तो जरूरी नहीं सिलेंड्रिकल लें, सिलेंडर से इनफैक्ट बोर हो गए। अभी क्या है कि ऑक्सीजन सिलेंडर वगैरह यही सब न्यूज़ में सुनते रहते हैं। तो let's take some other type of shape also apart from cylinder, isn't it. Cylinder के अलावा भी वैसे ये क्यूबॉइडल भी हो सकता है। ये क्यूबॉइडल मतलब कि क्यूब को ही आपने खींच लिया तो क्यूबॉइड बन गया है, वो शेप भी हो सकता है। पर हाँ, इसकी भाव, इसकी आप फीलिंग लें, यस इस केस में भी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, इन डायरेक्शंस में है, है ना बच्चा। इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड में भी ऐसे है, there is a net outgoing flux and उसकी वजह से यहाँ पे एरिया वेक्टर और एरिया वेक्टर दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में आता है। तो देखना इसको लिखने का तरीका, integration of E dot D A, पहले गॉस बाबा को नमन, उसके बाद बाकी का काम। ये हम क्या लिख सकते हैं, ई डी ए ना, E A plus E A ऐसे भी लिख सकते हैं। चलो E A plus E A that is equal to Q enclose को क्या लिखेंगे, सिग्मा ए ओनली, है ना। सिग्मा टू ए नहीं लिखना है बच्चों, क्योंकि कितने एरिया में चार्ज है, चार्ज तो सिर्फ स्क्रीन है ना, इस वाली शीट पे है, ये वाला इतने हिस्से में, और ये ए एरिया में, चाहे वो, आ, सर्कुलर एरिया होता, so nice as it is आप उतार लो, दो बार कर लोगे तो कोई हाथ दर्द नहीं करेंगे, कंसेप्ट को ही बस अच्छे से सीखोगे। Two E is equal to sigma by epsilon naught, and please note that it is sigma by two epsilon naught, क्योंकि हम आगे जाके नेक्स्ट लेक्चर में एक और एक्सप्रेशन करेंगे कंडक्टर्स के लिए, जहां पे सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट आता है। कंडक्टर्स में कुछ चीजें अलग हो जाती है, ये वाला sigma by two epsilon naught है और वहां पे हो जाता है sigma by epsilon naught. And if you think conductors, capacitors, current electricity, in fact ये सारी चीजें इन सब के बिना हो जाएगी, तो बच्चों ये तो फंडामेंटल्स है, ये तो पहले ही लेक्चर के कंसेप्ट है जो कि डेफिनेटली आगे बहुत आते जाएंगे। यहाँ पे ऑलरेडी कुछ मूर्ख लोग हैं जो कि ऑलरेडी जो शुरू के लेक्चर्स तीन चार देखने के बाद चिल मार रहे हैं आराम से। अभी तो JEE पोस्टपोन हो गया है, अभी तो इक्कीस वालों का ही पोस्टपोन हो गया, हमारा तो कैंसिल ही होगा। लेटने दो उन्हें आराम से, बैठने दो उन्हें आराम से, सोने दो, हम अपना काम करेंगे, नियमित रूप से करेंगे, कंसिस्टेंट रहेंगे और इसी तरह फोड़ेंगे। यही बेटा एक तरीका है जिससे फोड़ा जा सकता है, not by lying around and waiting for the exam कि डेट आएगी तभी पढ़ना चालू करोगे। अच्छा डेट तो आ गई और अगले दिन एग्जाम हो गया, ऐसा हो गया तो फिर क्या होगा। चलिए ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आई है, इसमें आगे बढ़ जाएं। ठीक है बच्चों, तो यस ये जो एक्सप्रेशन है ये एक्चुअली एक और तरीके से लिखा जा सकता है। मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि देखें स्क्रीन पे क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे अगर एक सिग्मा और आर रेडियस का डिस्क है, है ना, इनफाइनाइट शीट नहीं है। Suppose there is a disc of radius R carrying sigma charge per unit area. Sigma is obviously the charge per unit area on the disc. इस पे कोई चार्ज फैला हुआ है और इसकी वजह से पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू इस डायरेक्शन में आती है, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या आती है हम कैलकुलेट कर सकते हैं, हम कैलकुलेट कर सकते हैं इंटीग्रेशन से, हम कैलकुलेट कर सकते हैं अदरवाइज ऑल्सो। बच्चों ये एक्सप्रेशन आता है इंटीग्रेशन से, इसका कैलकुलेशन मैंने यहाँ पे यूट्यूब चैनल पे लास्ट ईयर एक सेशन किया था, एक्स्ट्रा सेशन था वो। Name of the session is JEE challenger. ठीक है, अगर आप लोग Unacademy JEE, यार स्पैम कौन कर रहा है, I am now distracted और मुझे फिर एड्रेस करना पड़ेगा। बच्चों आप लोगों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस तरह के स्पैम करने वाले लोग, उन्हें आप रिपोर्ट करें immediately, it really distracts the educator and फिर क्वालिटी ऑफ द लेक्चर खराब होती है। वो चला गया वैसे, गायब हो गया। <laughs> एनीवे, तो मैं क्या कह रहा हूँ कि उस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड जो है आपका, क्या वो इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से एक डिस्क के केस में डिराइव कर सकते हैं हम। रिंग एलिमेंट्स लेके डिराइव करना है, लेकिन ये चीज़ को मैंने वैसे भी होमवर्क दे रखा है आपको। अगर ये चीज़ पहली बात तो डिराइव करनी है, है ना, एज होमवर्क, क्या लिखता हूँ मैं, you have to derive this as a homework. और अगर डिराइव हो जाता है तो अच्छी बात है ये वाला, और अगर नहीं होता है तो आपको क्या देखना है, J double E challenger number 1, ठीक है, चैलेंजर सीरीज करी थी हमने, उसके 2 एपिसोड किए थे, उसका रिस्पांस बड़ा फीका था, उसको डिसकंटिन्यू कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 2 सेशन में ही कुछ क्वालिटी चीज़ें हमने ऑलरेडी दे रखी है, उसको आप देखें, उसको आप इंटीग्रेट करने की पहले खुद कोशिश करेंगे। तो बच्चों देखो ना, इसमें आपको डिस्क की वजह से अगर ये एक एक्सप्रेशन आता है, आप मान के चले अभी कि डिस्क की सिग्मा है और डिस्क की यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे है ना, एक्स क्या है, डिस्क के सेंटर से पी पॉइंट का डिस्टेंस, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू देख रहे हैं हम, वन माइनस एक्स बाई ये under root of x square plus R square ये आता है। इस चीज़ को एक्चुअली आप ऐसे भी लिख सकते हो कि अल्फा की टर्म्स में लिखना है इसको, इस चीज़ को हम अगर अल्फा की टर्म्स में लिखें, ये एंगल अल्फा मान लें, ये कुछ कुछ सॉलिड एंगल जैसी चीज़ हो गई, क्योंकि वन माइनस कॉस अल्फा वाली फॉर्म सॉलिड एंगल में भी आ जाती है, तो बिल्कुल ये सॉलिड एंगल का कंसेप्ट भी वहाँ पे यूज़ करके मैंने बताया हुआ है। बट यस, आप यहाँ पे बोलेंगे ये पूरी चीज़ कॉस अल्फा है, क्योंकि डायग्राम में देख के जल्दी से बचाओ मुझे, कॉस अल्फा की वैल्यू क्या है, x divided by under root of hypotenuse की वैल्यू क्या हो जाएगी, x square plus R square. X is the base, hypotenuse is under root of x square plus R square बच्चा, ठीक है। तो उस केस में ये जो आपका हाइपोटेनस है, ये जो आपका बेस है, उससे आपको क्या मिल जाएगा, उससे आपको ये कॉस अल्फा मिल जाएगा। और अल्फा क्या चीज़ है, इसकी जो पेरीफेरी है, एक वर्ड मैं बार बार यूज करूंगा, पेरीफेरी मतलब सरकमफियरेंस ऑफ द डिस्क को अगर पी पॉइंट से कनेक्ट किया है तो वो पेरीफेरी पे क्या एंगल बनाता है, सेमी वर्टिकल एंगल भी बोल सकते हैं इसको, कोन बन रहा है देखो सेमी वर्टिकल एंगल, जैसे भी बोलना है बोल दो, but alpha is that angle and उस केस में ये वन माइनस कॉस अल्फा भी बोल सकते हैं। तो ये बीच में क्यों बता रहा हूं मैं, क्योंकि बच्चों इस डिस्क को आपको एक इनफाइनाइट प्लेन में कन्वर्ट करना है। देखना यहाँ पे, this disc is equal to an infinite plane for which, और विच कंडीशन, देखना मैथमेटिकल कंडीशन क्या होगी अगर डिस्क को अपने इन्फिनिटी पे फैला देना है, अगर हमें बेसिकली इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, हर तरफ इस डिस्क को बड़ा कर देना है, फैला देना है, उसकी कंडीशन है एक तो अल्फा टेंडिंग टू 90 डिग्री, पाई बाई टू, है ना, इस एंगल को 90 डिग्री कर दो ताकि ऊपर से इन्फिनिटी से नीचे से इन्फिनिटी, साइड साइड में इन्फिनिटी तक ये फैल जाए। यस और नो? इस तरफ इन्फिनिटी इन्फिनिटी है, अल्फा एंगल या तो 90 डिग्री रख दो या ऐसे भी कर दो कि R tending to infinity, radius of the disc is very very large, उस केस में obviously R tending to infinity में देखना ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी डिनोमिनेटर में, ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी और उस केस में आपको ई की वैल्यू क्या आ जाएगी बोलो, पहले फॉर्मूले से ई की value sigma by two epsilon naught आ जाएगी, ठीक है ना, आर इक्वल टू इन्फिनिटी इसमें ये पूरी टर्म गायब, या alpha equal to 90 degree, 90 degree के लिए कॉस की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो वन माइनस कॉस जीरो, तो ये sigma by two epsilon naught एक इनफाइनाइट प्लेन का एक्सप्रेशन ऐसे भी निकाल सकते हो ना, डिस्क को इनफाइनाइट प्लेन बना दिया आर टेंडिंग टू इन्फिनिटी, और इस चीज़ को जैसे मैंने बोला एक्स्ट्रा है, मैंने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। If you want you can derive it yourself, इतना मतलब मैंने आपको डेरिवेशंस बताए हुए हैं पहले भी, इसको तो आप खुद कर ही लोगे, नहीं होता है अगर किसी तरह नहीं होता है, वैसे तो हो जाना चाहिए, वैसे तो मतलब सच में पाँच परसेंट चांस ही होगा कि बच्चे से नहीं होगा, वो ट्राई करेगा, प्रयत्न करेगा। एक शेल है ना, कैसा एलिमेंट लेना है, इस तरह से है ना, सर्कुलर रिंग का एलिमेंट लेना है, रिंग का अपन इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल चुके हैं तो इसका निकाल ही सकते हैं, but in case not you don't find it then you can do it like this. Alright, तो लेट्स मूव ऑन बच्चों, हमने अभी तक तीन एप्लीकेशन देखे हैं, दो एप्लीकेशन और देखेंगे। यस, ये लेक्चर थोड़ा सा लंबा जाएगा हो सकता है, बट दो एप्लीकेशन सस्ती एप्लीकेशन है, देखना अब मजा आएगा आपको कैसे दो और एप्लीकेशन यानी कि सॉलिड स्फीयर और शेल के एप्लीकेशन में भी हम ये जो हमने टिप्स डिस्कस की है आइडियल यानी कि यूजफुल गॉसियन सरफेस के टिप नंबर वन क्या टिप है कि every point on the surface electric field की वैल्यू सेम होनी चाहिए, इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड अगर सेम रहेगा तो होगा क्या कि इंटीग्रेशन से वो बाहर आ जाएगा। यस, और डेफिनेटली एक और पॉइंट जो हमने डिस्कस किया कि the every point electric field lines या तो पैरेलल हो उस केस में थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री होता है, या परपेंडिकुलर हो उस केस में फ्लक्स की वैल्यू ही जीरो हो जाती है। तो यस, ये दोनों चीज़ें आप, आपको ज़्यादा समझ में आ रही होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड भी सारे पॉइंट्स पे सेम हो, पैरेलल हो, परपेंडिकुलर हो। जैसे कि यहाँ पे अगर अपन ने यहाँ पे ये वाला फेस देखा, ऊपर वाला फेस क्या बता रहा है, ये फेस का एरिया, ये ऊपर वाले फेस का एरिया या नीचे वाले फेस का एरिया परपेंडिकुलर हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड से, उस केस में इसका फ्लक्स जीरो आ जाएगा। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। तो वो वाली सारी कंडीशंस को लगा के सपोज हमें एप्लीकेशन नंबर फोर करना है Gauss's law की, this is application number four. Okay बच्चा, electric field intensity due to a uniform spherical shell शेल तो याद ही होगा बच्चों। <laughs> इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के उन्हीं लेक्चर्स में, लेक्चर सिक्स में आई थिंक हमने जब शेल का एक इंटीग्रेशन किया था, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए ही किया था, याद करो पोटेंशियल का तो बाद में किया था, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए हमने लेक्चर सिक्स में अगर इंटीग्रेट किया था, कैसे किया था, एक स्लाइस ले ली थी, है ना, जो कि रिंग की शेप की थी, याद है, स्लाइस ले ली थी रिंग की शेप की थी, जीरो से पाई तक इंटीग्रेट किया था, या टी को इंटीग्रेट किया था, एक्चुअली बड़ा लंबा इंटीग्रेशन था वो, उस दिन तो हालतें आपकी खराब हो गई, लेकिन आज बड़ा आसान हो जाएगा। देखना यहाँ पे outside the shell P point पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, निकाल क्या रहे वही चीज इलेक्ट्रिक फील्ड, लेकिन अलग तरह से निकालेंगे बाय अप्लाइंग Gauss's law. तो Gauss's law निकालना है, देखना पी पॉइंट पे कैसे अपन एक गॉसियन सरफेस लें कि सिमेट्री हो, सिमेट्री कैसे बनाएंगे, पी पॉइंट से गुजरती हुई एक closed three dimensional spherical surface लेंगे। बच्चों हमने क्या लिया है देखना, एक क्लोज्ड, क्लोज्ड कैसे बनाना है इसको, if it is a spherical surface, पूरी स्फीयर की तरह है, और इसी क्लोज सरफेस को अब से हम गॉसियन सरफेस लेंगे, क्योंकि इस पे हम Gauss's law इजीली लगा पाएंगे कि पी पॉइंट पे, यहाँ पे, यहाँ पे, सब पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड सेम ही होगा by looking at the symmetry. And अगर वो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू भी बड़ी आसानी से देखना, अब मैं कैसे लिख रहा हूँ, मैं कुछ अलग तरीके से लिखूंगा, मैं अब वो ई डॉट डी ए बार बार है ना, उस तरह से तो मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया है, but this time will write it in a different way that total flux है ना, लिखना तो यही है शुरू में, Gauss's law लगा रहे हैं, मतलब कि integral of E dot D A equal to Q enclosed divided by epsilon naught, ये सारी चीज़ तो लिखनी है, इसको नमन करना है, लेकिन इसमें अगर हम डायरेक्टली लिख दें बच्चों कि E into four pi R square, अच्छा कौन सा आर, एक तो radius R of the sphere भी है, है ना, और एक स्मॉल are जो कि पी पॉइंट का डिस्टेंस है सेंटर ऑफ द स्फीयर से। तो मुझे बताइए कि कौन सा आर हम यहाँ पे लिखेंगे। अगर हम टोटल एरिया और इलेक्ट्रिक फील्ड को फ्लक्स निकाल रहे हैं तो ई इंटू क्या, अगर मेरी सरफेस स्मॉल आर रेडियस की है तो four pi small R square लिखेंगे, टू पाई नहीं फोर पाई लिखेंगे। उस केस में बस यहाँ पे आपको डायरेक्टली ये चीज़ लिख देनी है बच्चों। उस केस में एनक्लोज चार्ज तो पूरा का पूरा इस पे जो चार्ज है कैपिटल क्यू वो लिखेंगे आप बाय एप्सिलॉन नॉट। तो this actually becomes something like that of a point charge only. Point charge के केस में भी हमने ऐसे ही लिखा था, तो जिस केस में हम कैपिटल क्यू यूज़ कर रहे हैं, स्मॉल आर भी यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, और ये पॉइंट चार्ज वाला ही एक्सप्रेशन आ जाता है। याद करो एक शेल के बाहरी पॉइंट पे, आउटसाइड पॉइंट पे एक पॉइंट चार्ज की तरह ही उसका बिहेवियर होता है, चाहे वो इलेक्ट्रिक फील्ड हो चाहे वो ग्रेविटेशनल फील्ड हो, उसमें भी ऐसे ही होता है। ये आपका एक एक्सप्रेशन आप Gauss's law से निकाल रहे हो, याद करो आपने इस केस में कुछ भी और नहीं किया है, सिर्फ Gauss's law लगाया है, है ना, कोई एलिमेंट नहीं लिया है, कोई झंझट नहीं है। This is perfect, this is beautiful, alright. But outside के अलावा आपको याद होगा इनसाइड वाला भी था, वो कैसे भूल सकते हैं, उसमें तो ज़्यादा समय लगा था। इनसाइड वाले के लिए क्या एक तरीका लगाएंगे मुझे बताइए। इनसाइड वाले के लिए ना, this is a shell, application number 4 ही चल रही है, स्फेरिकल शेल ही चल रहा है, बट अंदर वाले पॉइंट के लिए बोल रहे हैं बच्चों। अंदर वाले पॉइंट पे अगर निकालना है तो ध्यान देना, अंदर वाले पॉइंट से गुजरती हुई एक spherical Gaussian surface, again your Gaussian surface is spherical only. और आप लोग भी बच्चों इसको डायग्राम बनाना बाय द वे, ऐसा नहीं है कि इस चीज़ को आप सिर्फ देख के मजे लेके ख़त्म कर देंगे। Gaussian surface is 3 dimension spherical है ताकि क्लोज्ड बन जाए वो, और उस केस में अंदर अंदर है वो, है ना। R is less than capital R, आप देख रहे हैं स्मॉल आर की वैल्यू इस केस में कैपिटल आर से कम है, तो उस केस में अगर आप अंदर अंदर में ही हैं, लेकिन इस गॉसियन सरफेस पे अगर हम Gauss's law लगाते हैं, टोटल फ्लक्स की वैल्यू यहाँ पे अपन निकालते हैं, that is equal to integral of E dot D A लिखना पड़ेगा। यही तो मजदूरी है बेटा। अरे क्या बात कर रहे हो, अगर आप इसी में थक गए हैं तो wait for the rest of your life then. <laughs> तो ये चीज़ तो आपको मजदूरी करनी पड़ेगी, इतनी मेहनत तो लाजमी है, तो बहुत कम है इनफैक्ट जो करनी पड़ती है एक्चुअली, उससे तो ये 1% ही है। तो उस केस में आज तो अरे ना, हाँ, उस केस में मुझे बताओ कि फ्लक्स कितना है, मुझे ये बताइए। चलो ठीक है, मैं एक बार के लिए इसको E into four pi R square लिखता हूँ, लेकिन क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो हो जाएगी इस केस में? क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, आई डोंट थिंक कोई लैग आ रहा है, बट क्यों स्पैम कर रहे हैं हसन आप? छुट्टी कर दो क्योंकि लैग आ रहा है। आप छुट्टी कर लो बेटा, ठीक है बच्चा, ओके। अच्छा ऐसा होगा बच्चों over a period of, uh, course ऐसा होगा, क्योंकि यूट्यूब है, यूट्यूब पे बहुत कम सीरियस जनता होती है, मेरा ऐसा शुरू से मानना है, और यूट्यूब पे ज़्यादा करके टाइम पास वाले लोग होते हैं। अगर वो टाइम पास वाले लोग ओवर पावर कर जाए चैट में, मतलब होते वैसे वो 2-3% है, अपने 95% बच्चे सिंसियरली बैठते हैं सारे लेक्चर्स में। There is a lag, will discuss it. और बच्चों क्या उस केस में आप उनको रिपोर्ट कर सकते हैं from time to time without even me saying it? ठीक है, चलो उस केस में एक बार तो अपन लैग है तो उसको ठीक करते हैं, लैग तो ठीक है। तो हम यहाँ पे अगर शेल की बात कर रहे हैं बच्चों, उस केस में पी पॉइंट से गुजरती हुई मैंने एक स्फेरिकल सरफेस लिया, वैसी जैसे आउटसाइड के लिए ली थी, बट इसमें हो क्या रहा है कि फ्लक्स की value equal to what is the enclose charge. अब अगर हम देखें ये शेल है, ये बेसिकली एक शेल है जिसपे सिर्फ सरफेस पे ही चार्ज है बच्चों। ये भी तो समझना है आपको कि शेल पे तो सिर्फ सरफेस पे ही चार्ज होता है, अंदर इस सरफेस के कोई भी चार्ज नहीं है, अंदर में कोई भी चार्ज नहीं है, मतलब this thing is actually zero. ये चीज आपकी जीरो हो जाएगी क्योंकि शेल के केस में बच्चा चार्जेस are only on the surface, है ना। शेल का मतलब ही ये है कि भाई अंदर खोखला है, हॉलो स्फीयर भी बोलते हैं, याद है इस चीज को। तो हॉलो स्फीयर है तो अंदर अंदर में तो कोई चार्ज है ही नहीं, और इतने रीजन के अंदर कोई चार्ज ही नहीं है, तो क्यू एनक्लोज की वैल्यू आप डायरेक्टली जीरो लिखेंगे, और जीरो लिखेंगे तो E inside a spherical shell zero होता है। ये चीज़ हमने वैसे उस समय इंटीग्रेशन करके तो बड़े लंबे से प्रूव की थी, लेकिन यहाँ पे देखो कैसे एक झटके में, एक ही स्टेप में इनफैक्ट आ गया है। This is something we in fact remember very well, है ना। हमने इस चीज़ का इनफैक्ट शायद ग्राफ भी बनाया था, आपको याद होगा कि यस आउटसाइड में वो पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करता है, इनसाइड में वो जीरो होता है। शेल के अंदर कहीं पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता है, यहाँ पे, यहाँ पे सभी पॉइंट पे, सेंटर पे भी और यहाँ पे किसी भी रैंडम पॉइंट पे भी E inside is zero, remember, और ई आउटसाइड पॉइंट चार्ज वाला होता ही है। तो मुझे जल्दी से वो ग्राफ भी बना के बताओ आप, वो ग्राफ भी कैसे बनता है, इनफैक्ट वो इस क्वेश्चन में आंसर करके बताओ बच्चों। This is question number two of the day, है ना। एक्चुअली यहाँ पे अपन आज थ्योरी ज़्यादा कर रहे हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी अपन करेंगे, एक जेपीपी कल परसों में करेंगे। थैंक यू बच्चों, थैंक यू। अरे ये क्या, सुनो मेरी बात, <laughs> ये ऑफलाइन में बड़ा होता था वैसे, सर जाने दो वो छुट्टी और ये वो। तो बात ये है कि बच्चों एक लेक्चर के कॉन्सेप्ट को तो उसी लेक्चर में निपटाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो पाँच दस मिनट थोड़ा सा मैनेज करो, पाँच मिनट इनफैक्ट, दस मिनट भी ज़्यादा। तो यस, थिन स्फेरिकल शेल के केस में R radius, Q charge spread uniformly over the surface. Which of the following graphs most closely represent the electric field between zero and infinity? Okay, आप कैसा ग्राफ बनाएंगे श्रीमान, क्या लिख रहे हैं, लेट्स सी। यहाँ पे अगर ए फॉर अजमेर लिखा है तो सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही है। उसके अलावा बी लिखने वालों और सी लिखने वालों यार अलग ही जा रहे हैं। बी वालों, भगवान तुम्हें ढूंढ रहा है और एक दिन तुम्हें ले जाएगा अपने साथ, क्योंकि अगर ई इनसाइड में जीरो है तो नालायक, ई इनसाइड में जीरो कैसे बनाते थे याद नहीं है ये। तो यहाँ पे सडनली ग्राफ डिसकंटिन्यूअस होके जंप करता है। It's a discontinuous graph, we have discussed all these things, remember. और यस, इस पॉइंट के बाद ये एक कैसे डिक्रीज हो रहा है, इनवर्स स्क्वायर लॉ। यहाँ पे E inversely proportional to R square है, जैसे पॉइंट चार्ज के लिए होता था, और इस केस में ई इनसाइड जीरो है और वो आप ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे ना, डिसकंटिन्यूअस ग्राफ, या ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे ना, ठीक है। ये वाला point R equal to R पे suddenly it is K Q by R square, remember surface पे आते से ही है, अंदर में कुछ भी नहीं है। ये ब्यूटी थी इसकी, अपन ने डिस्कस किया हुआ है। और मैं क्या बोलने वाला था मैं भूल गया। एनीवे, ये एक और एप्लीकेशन है, इसको करना ही करना है। एप्लीकेशन नंबर फाइव, is for solid sphere, uniform solid sphere. Shell की बात नहीं कर रहे, सॉलिड स्फीयर के बाहर क्या होगा? बाहर में बड़ा आसान है, बाहर में वैसा ही है जैसे शेल के लिए था कि पी पॉइंट से गुजरती हुई एक गॉसियन सरफेस लेंगे, उसमें अगर हम Gauss's law लगाएंगे तो टोटल फ्लक्स की वैल्यू जो कि हम ई डॉट डी ए करके मतलब बड़ी मजदूरी से निकालते थे शेल ले लेके, याद है इंटीग्रल ऑफ शेल्स ले लेके अपन ने निकाला था, आउटसाइड पॉइंट पे भी और इनसाइड में भी। आउटसाइड में तो ये वही आया था जो एक पॉइंट चार्ज के लिए आता है, इस केस में भी वही चीज़ को बार बार रिपीट करने का मतलब नहीं है। बट हाँ, ये पूरी की पूरी सरफेस कितना चार्ज, पूरा का पूरा क्यू चार्ज कर रही है। बट सॉलिड स्फीयर में क्या होता है, अंदर बाहर दोनों साइड में वॉल्यूम डेंसिटी है। Yes, this becomes one by four pi epsilon naught Q by R square, no problem, no problem at all. ये हुई आउटसाइड वाले पॉइंट की बात, लेकिन what about the inside point, what about the inside point? तो इनसाइड पॉइंट पे अगर आप हैं, देखना यहाँ पे, क्या यहाँ से गुजरती हुई एक स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ही लेंगे हम? स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ही क्यों ले रहे हैं हम इन केसेस में? क्योंकि हमें ये बात जरूर पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो रेडियल डायरेक्शन में है बच्चों ना, इन सभी स्फेरिकल सिमेट्री वाले केसेस में इलेक्ट्रिक फील्ड तो रेडियल डायरेक्शन में है और एरिया भी उसी डायरेक्शन में है, तो इस वजह से हम ये स्फेरिकल गॉसियन सरफेस लेते हैं क्योंकि पी पॉइंट से गुजर रही है। और इसके फ्लक्स को कैलकुलेट करना बड़ा आसान है, देखना इस केस में भी फ्लक्स की वैल्यू क्या है, E into E into four pi R square हो जाएगी। यहाँ देखना E into four pi small R square left hand side को लिखना सही रहेगा क्या? बट राइट हैंड साइड क्या कैपिटल क्यू लिखेंगे या क्यू क्या कुछ और लिखेंगे? तो यहाँ पे इस वाले सेगमेंट में ना, ध्यान देना, इस वाले सेगमेंट में कितना एनक्लोज्ड चार्ज है, how much is that Q enclosed, वो कैसे निकालेंगे हम? वो हम निकालेंगे कि भाई four by three pi R cube में अगर क्यू चार्ज है, ठीक है, देन क्यू एनक्लोज कितना होगा जब वो four by three pi small R cube यानी कि इस वॉल्यूम में है। You can do this directly also, Q divided by R cube into R cube, ठीक है, और you should do in fact by the right method which is Q enclosed is equal to density into volume. Density तो है Q divided by four by three pi capital R cube, और इसको लिखना ज़रूर है ना बच्चों इस वाले केस को, क्योंकि ये वाला केस थोड़ा सा अलग जाएगा, आपको ये वाला केस याद भी रहेगा और अप्लाई करने को भी आ सकता है अगर आप एक बोर्ड स्टूडेंट है केस में ये चीज़ को आप Q by R cube divided by है ना आर क्यूब ये सब हो गया है। उस केस में कुछ चीज़ें कैंसिल हो रही है, आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा इधर से, एक आर उस तरफ बच जाएगा, ये भी है। और एप्सिलॉन नॉट भी यहाँ से जो चला आ रहा है वो फोर पाई के साथ मिलके ये बन जाएगा। बच्चों E inside a solid sphere will be calculated like this without any shell integration. याद करो हमने अलग-अलग शेल लेके यहीं तक इंटीग्रेट किया था, यहाँ से एक शेल लिया था, पी पॉइंट पे आके रुक गए थे, फिर पी पॉइंट के बाद वाले शेल का प्रभाव पी पॉइंट पे जीरो होता है क्योंकि वो अंदर में पड़ जाते हैं, ये सब बोला था। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं करनी पड़ रही। इनफैक्ट यहाँ पे लिमिटिंग केस एनालिसिस भी याद करो कि लिमिटिंग केस एनालिसिस इनसाइड में हो या आउटसाइड में हो, अरे इनसाइड में हो तो yes R equal to zero लिखने पे ई की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है, और R equal to capital R पे ई सरफेस पे K Q by R square आ जाता है। ठीक है, तो लिमिटिंग केस करने के बजाय मैं चाहता हूं कि आप ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, कितना पाँच मिनट ऊपर गए अपन, वो भी नहीं गए, थोड़ा सा गए, तो आप लोग ये लास्ट क्वेश्चन का आंसर करके फिर जा सकते हैं अपने केमिस्ट्री के लेक्चर की तरफ। ठीक है, okay, I really want some people to be blocked, ठीक है, जो कि आपस में थोड़ा सा चैट कर रहे हैं, बट मैं मानता हूँ यार वो मत करो। ठीक है, Meet and Pranali, I think you are chatting amongst yourself, try not to do that बच्चा। उससे क्या होता है कि फालतू चीज़ें ज़्यादा हो रही है यहाँ पे, ऐसा लगता है। तो B is the right answer, B for Bombay सभी ने लिखा है यार, ये हो नहीं सकता कि अभी अभी अपने शेल के केस में देखा है। ए जो लिख रहे हैं उनको शायद पोटेंशियल की बड़ी याद आ रही है, पोटेंशियल का लेक्चर दोबारा देख लो। ए ए बार बार लिख रहे हो, उस वाले में भी तुमने है ना ये लिखा था जो कि कांस्टेंट वाला है, ये कांस्टेंट वाला, ये जो है ये पोटेंशियल का ग्राफ है बच्चा। इसका ग्राफ कैसा होता है, ऑब्वियसली पहले लीनियर, because E inside में प्रोपोर्शनल टू आर आ रहा है, तो पहले linear R equal to zero पे एलसीए करके अपन ने जीरो निकाला है, R equal to capital R करके अपन ने K Q by R square निकाला है, और ई आउटसाइड में क्या आ रहा है, इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। यस, ये दोनों चीजें और ये ग्राफ आपको याद होना चाहिए। Basically application of Gauss's law पांचों केसेस में अपने पांच केसेस कर दिए आज के लेक्चर में, बड़ा ही धुआंधार, बड़ा ही इंटरेस्टिंग। अगर आप इस तरह के और लेक्चर्स देख रहे हैं या देखना चाह रहे हैं, उनको लाइक करें, शेयर करें बच्चों। At the rate jayant nagda Instagram पे, टेलीग्राम पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, wherever you can find me, at the rate jayant nagda Unacademy पे भी मेरा आईडी है, और टेलीग्राम पे भी है ना, टेलीग्राम पे भी आप लोग Unacademy JEE ग्रुप को सर्च करके फॉलो अप कर लें, Unacademy dot com slash jayant nagda पे भी फॉलो अप कर लें, वहाँ पे भी बहुत सारी क्लास होती है। Unacademy डॉट कॉम या अनअकैडमी की लर्निंग ऐप, दोनों माध्यम है जहाँ पे आपको क्वालिटी एजुकेशन की इस तरह की क्लासेस मिलती है जो कि आपको डी डे यानी कि फाइनल एग्जाम डे के लिए ट्रेन कर रही है। तो बच्चों जैसे एग्जाम में आपका एक टाइम लिमिट में क्वेश्चन करने का टारगेट रहेगा, बहुत सारे क्वेश्चंस रहेंगे, वैसे ही प्रैक्टिस हम यहाँ पे करते हैं, इंटरेक्शन भी करते हैं, बट वैसे ही poll bound ABCD poll bound practice, lots of doubt solving, lots of interaction and an environment basically, एक वातावरण, एक इस तरह का एनवायरनमेंट बच्चों चाहिए होती है JEE और नीट के लिए। I really am kind of थोड़ा सा मुझे बुरा लग रहा है आज की इस क्लास में यार बच्चे आपस में थोड़ा सा नॉन सीरियस हो गए, तो ठीक है, मतलब वो तो इवेंचुअली तो होना ही है, but try to keep your discipline in the live chat. मैं यहाँ पे जानता हूँ कि मतलब ऑनलाइन लर्निंग में भी बच्चे किस तरह के रिजल्ट्स लाए, अपने ही बच्चे लाए, ठीक है, तो वो बच्चे सिंसियर थे, वो बच्चे बहुत डिसिप्लिन थे, बट ये सारी जो चीज़ें हैं ना, ये आप अपने व्हाट्सएप पे करो, टेलीग्राम पे कर लो, कोई दिक्कत ही नहीं है। जिसमें अगर आपस में आपको बात करनी है तो ये कोई पब्लिक वेबसाइट थोड़ी है बच्चों जिसमें आप यहाँ पे लाइव चैट में आप आपस में बात करते हैं। टेक योर इंडिविजुअल नंबर्स और व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे ग्रुप बना के चैट करो, यहाँ मत करा करो। जो बच्चे सिंसियर हैं, सीरियसली यूट्यूब से क्रैक करना चाह रहे हैं, उनको भी मैं बोलूँगा यार आप लोग वो एक एनवायरनमेंट बना के रखें लाइव चैट में। Report any such people who are non serious, report करें उन्हें सिंपल। कोई स्पैम कर रहा है तो वो तो वैसे ही चला जाएगा, इस तरह की एक एल्गोरिदम होती है यूट्यूब की। बट एनीवे बच्चों, यहाँ पे अगर आपको बेस्ट बनना है यार वो एक बेस्ट वाली बात अपने अंदर भी तो लेके आओ कि आपको सामने वाला बेस्ट मिल गया तो आप भी बेस्ट बन जाओगे, आपको भी तो प्रयत्न करना पड़ेगा। मेहनत अपने एंड पे जारी रखें ताकि आप भी इस तरह के और इससे भी इनफैक्ट बेटर रिजल्ट्स लेके आ सकें। And that is only one way how you can do this is by being on Unacademy dot com, Unacademy JEE and Unacademy learning app. ठीक है बच्चा, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करके इंस्टॉल करें। IIT JEE NEET आपका जो भी टारगेट है उसको आप सेलेक्ट करके रखें और मेक श्योर करके जब आप ऐप खोलें तो you find my profile Jayant Nagda से आपको मैं मिल जाऊंगा और सारी की सारी क्लासेस फ्री हैं, जयंत लाइव कोड से या जयंत कोड से अनलॉक हो जाएंगी। ठीक है, बहुत सारी क्लासेस होती, स्पेशल क्लासेस होती है, उसकी भी बहुत सारी एक लिंक मैंने बना रखी है, आपको लिंक पता होगी। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे यू फाइंड माई प्रोफाइल और उसे आप कोई भी स्पेशल क्लास को या कोई भी कॉम्बैट वगैरह एग्जाम को आप अनलॉक कर सकते हैं विद द कोड जयंत और जयंत लाइव। ओके, इसी कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलता है ना। कोई भी प्लान आप लेने की कोशिश करें, जैसे कि प्लस, प्लस प्लान में क्या होती है, इंडिया के सारे एजुकेटर्स की सारी क्लासेस की फ्री एक्सेस, मतलब आप लोग है ना इसमें लाइव क्लासेस या रिकॉर्डिंग क्लासेस दोनों को एक्सेस कर सकते हैं, सारा मटेरियल एक्सेस कर सकते हैं, सारी टेस्ट एक्सेस कर सकते हैं और उसमें आपको रुपीज़ सेवेंटी पर डे या ट्वेंटी वन हंड्रेड पर मंथ से स्टार्टिंग प्राइस है। तो वो ट्वेंटी फोर मंथ हो या एटीन मंथ्स हो, आपका जो भी टारगेट है, आप अगर शुरुआत करें JEE की तो ये दोनों ऐप है आपके लिए, यही ऐप है। दो साल JEE और नीट की तैयारी को पूरी तरह से लगते हैं। बट कहीं पे आप शुरू में पढ़ चुके हैं, इलेवन में पढ़ चुके हैं या ऑलरेडी थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं, तो आप एक साल तक भी ले सकते हैं, depending on what your you know previous achievement has been. ठीक है, तो कोई भी प्लान को आप मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ जयंत कोड से लेंगे, जयंत या जयंत लाइव कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। When you use the code, you come to the platform, you are connected with me. And बाकी के सारे बहुत सारे प्लान्स हैं। आइकॉनिक देखिए, जिसमें आइकॉनिक में आपको एक पर्सनल कोच भी मिलता है। अगर आप थोड़े ढीठ है, जैसे ये बच्चे हैं, तो बच्चे होते हैं, सभी होते हैं यार, देखो सभी लोग थोड़े से ढीठ होते हैं, लेकिन आपको क्या है कि टाइम टू टाइम एक गाइड चाहिए जो आपको बोलता रहे ये गलत कर रहा है तो ये सही कर रहा है, और आपको पुश भी करे। तो yes, you can go for the iconic subscription, जो कि आपको पर्सनल कोच और पर्सनल प्लानिंग और आपके पेरेंट्स की भी कुछ क्वेरी होती है ना, उसको एड्रेस करने पे वो मिलता है। तो अपना इवॉल्व, इवॉल्व तो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। इमर्ज थ्री डॉट ओ बारह मई से चालू हो रहा है। इमर्ज इज क्लास इलेवंथ का बैच, जो कि ट्वेंटी थ्री एस्पिरेंट के लिए, लेकिन वो लोग जो कि एक्चुअली इलेवंथ में कई घपले कर चुके हैं वो भी इस बैच में आ सकते हैं। Enroll enroll right away, enroll soon. In fact अपन ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स ही किया है अभी तक, एक ही चैप्टर किया, तो इमर, इमर्ज तो देख ही सकते हैं आप, इवॉल्व भी देख सकते हैं। अगर आप लोग ड्रॉपर हैं तो दोनों देखने हैं ऑब्वियसली आपको, इलेवंथ और ट्वेल्थ। इसका मतलब ये नहीं कि आप एक ही बैच में आ सकते हैं, वहाँ पे तो बहुत सारे ड्रॉपर बैचेस मई में अभी भी चालू हुए हैं, जून में भी चालू होंगे, जुलाई में भी चालू होंगे। As you know Unacademy subscription पे सारी एक्सेस है, आप बहुत सारे ड्रॉपर बैचेस को भी फॉलो कर सकते हैं। साथ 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 आपको डिस्क्रिप्शन में कॉम्बैट की लिंक है बच्चों, उस कॉम्बैट को एग्जाम है, हर संडे होता है, देना है, और उसमें आपको पता चलेगा आप कहाँ स्टैंड करते हैं। ठीक है, उसके अलावा आपको स्कॉलरशिप मिलने का भी चांस है, आप अच्छा करते हैं तो बेटर स्कॉलरशिप आपको मिलता है। फ्री टेस्ट है, लेकिन उसको अनलॉक करने के लिए आपको Jayant code, Jayant live code हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो yes this is it. And ये एक ऑफर है अभी भी चल रहा है, बारह महीने पे तीन महीने और ट्वेंटी फोर मंथ्स पे four months. I think is a very good offer. Last year also students got a big help from it, क्योंकि पोस्टपोन चल रहे हैं अभी, एग्जाम्स कब पोस्टपोन हो जाए पता ही नहीं चलता है। बट उस केस में आप लोग अपने इस चैनल पे मेक श्योर करें सब्सक्राइब है, बेल आइकन दबाया हुआ है, और जो कुछ पसंद आ रहा है उसको यार लाइक और शेयर जरूर करें। At the rate Jayant Nagda मुझे टैग करें इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, wherever you can find me do tag me and use the hashtag jee live daily. ठीक है बच्चा, ये अपना एक Gauss's law के एप्लीकेशन वाला लेक्चर हो गया। इसकी बहुत सारी और एप्लीकेशन अपन एक जेपीपी में भी करेंगे वीकेंड पे, और उसके अलावा हम कंडक्टर्स के कंसेप्ट को कल चालू करेंगे बच्चों। कंडक्टर का कंसेप्ट एक बार चालू हो जाएगा तो हम कैपेसिटर को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे और कंडक्टर के उन्हीं कंसेप्ट को बाद में देखना कैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी लगाते हैं। तो ये प्लान है अपने, इस तरह से अपने लेक्चर्स प्रोसीड करेंगे। Thank you so much Simran, Rekha, we are not allowed बच्चा, बट आप मेरे को टेलीग्राम पे at the rate Jayant Nagda access कर सकते हो रेखा। और बताओ विकास, हाँ केमिस्ट्री स्टार्ट हो गया तो चले जाओ, सीरियसली चले जाओ। कुछ बच्चे यहाँ पे ऑलरेडी डले पड़े हो तुम में से, इसलिए मैं इंटरेक्ट कर रहा हूँ। तो ठीक है बच्चों, चलो यार पढ़ाई करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो, अपनी सारी की सारी जेपीपीज डीपीपीज भी देखते रहो, और यार दिल लगा के पढ़ाई करो, शेयर करो। अपने देश के लिए हम ये काम कर रहे हैं। इमेजिन करो कि आप लोग को अगर इससे हेल्प मिल रही है तो कितने बच्चों को एक्चुअली बहुत एक नो क्वालिटी एजुकेशन मिल सकती है आपके सिर्फ एक छोटे से शेयर से, वो शेयर हो जाना चाहिए और उसमें एक अच्छी फीलिंग से शेयर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, because if you are helping somebody that's always a great feeling, isn't it? With that happy thought, keep sharing, keep loving each other and keep rocking. Jai Hind, bye everyone.